हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Ncert Tutorial के ऊपर। और यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं class 10 के civics के चैप्टर नंबर 3 को, जिसका नाम है gender religion and caste. तो यहाँ पर इस चैप्टर को हम लोग एनसीईआरटी बुक से पढ़ने वाले हैं, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ने वाले हैं और पूरा चैप्टर आपका क्लियर कर दिया जाएगा। बीच-बीच में मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताते चलूंगा जो कि आपके लिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये है हमारे सीरीज का नाम, ये हमारे प्लेलिस्ट, इस नाम से प्लेलिस्ट आपको मिलेगा जिसमें साइंस और sst के सारे चैप्टर्स के वीडियोस, एनसीईआरटी एक्सप्लेन्ड वीडियोस आपको इसी प्रकार से मिल जाएंगे। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं चैप्टर। चैप्टर का नाम आप क्या देख रहे हैं? चैप्टर का नाम है gender religion and caste. तो यहां पर इस चैप्टर में हमें पढ़ना क्या है? इस चैप्टर में हमें पढ़ना है इन्हीं तीन चीजों के बारे में। तो ये क्या है? ये एक प्रकार से हमारे society के सोशल डिफरेंसेस है, मतलब कि समाज में जो एक प्रकार का अंतर है लोगों के बीच में, उसके कुछ उदाहरण हैं जो कि यहां पर इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं। अब यहां पर इसी के बारे में थोड़ी बात आपको ओवरव्यू में की गई है। मैं बार-बार आपको कहता हूं कि चैप्टर का ओवरव्यू पढ़िए। क्यों पढ़िए? ताकि आपको पता चल जाए कि भाई चैप्टर में क्या पढ़ना है, क्या इंपॉर्टेंट है और चैप्टर हमें क्या समझाना चाहता है। ठीक है, तो यहां पर कहता है कि हम ये समझ चुके हैं, जान चुके हैं कि भाई देखो, अगर हमारे समाज में, society में सोशल डाइवर्सिटी रहती है तो वो हमारे समाज के लिए, मतलब कि लोकतंत्र के लिए कोई खतरा नहीं है। और यहां पर कहता है कि अगर इस सोशल डिफरेंसेस का, सोशल डाइवर्सिटी का अगर हम लोग पॉलिटिकल एक्सप्रेशन करते हैं, मतलब कि politics में, लोकतंत्र में, डेमोक्रेसी में उसकी बात की जाती है, उसके आधार पर चीजें की जाती हैं, तो उससे हमारे डेमोक्रेसी को कोई खतरा नहीं होता है। यह चीज हम समझ चुके हैं, पढ़ चुके हैं। और कई बार इन डिफरेंसेस को politics में उठाना जरूरी भी होता है। जैसे हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था पावर शेयरिंग। पावर शेयरिंग में हमने क्या बात किया कि भाई देखो यहां पर अलग-अलग समुदाय हैं, उनको रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए, सभी लोग अपना रिप्रेजेंटेशन चाहते हैं। तो क्या है वो एक प्रकार से सोशल जो डिफरेंस है उस वो उसका एक्सप्रेशन है politics में, समझ गए। तो यहां पर हम इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं? हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं कि ये जो हमारे आसपास हमारे society में सोशल डिफरेंसेस हैं, जैसे कि gender के आधार पर डिफरेंस हो गया, या फिर religion के आधार पर हो गया, caste के आधार पर हो गया, इन डिफरेंसेस को हम यहां पर इंडिया के कंटेक्स्ट में समझेंगे कि भाई इंडिया में इन डिफरेंसेस का क्या इंपॉर्टेंस है, किस प्रकार से ये politics में एक्सप्रेस होते हैं, politics में इनकी कैसे बात की जाती है, और जब politics में इनकी बात की जाती है तो वो हमारे लोकतंत्र के लिए, डेमोक्रेसी के लिए अच्छा है या बुरा है। ये चीजें यहां पर हम इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। अब आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग शुरू किस चीज के साथ कर रहे हैं? शुरू कर रहे हैं हम लोग gender के साथ, मतलब कि जो society में gender बेस्ड डिवीजन है उसकी बात यहां पर हम लोग करने वाले हैं।
तो यहाँ पर क्या कहता है, यहाँ पर यही चीज कहता है जो मैंने कहा, let us begin with gender division. Gender division के साथ हम लोग शुरुआत करते हैं। कह रहा है this is a form of hierarchical social division seen everywhere but is rarely recognised in the study of politics. कहता है कि gender division क्या है, एक प्रकार का हायरार्किकल social division है। हायरार्की का मतलब क्या होता है, मतलब एक प्रकार का स्ट्रक्चर जिसमें एक आदमी ज्यादा पावरफुल है, दूसरा उसकी उससे कम पावरफुल है, तीसरा उससे कम, इस प्रकार का हायरार्की। जैसे हमारे कंट्री में हायरार्की क्या है पॉलिटिकल पावर का, कि भाई सबसे पावरफुल कौन है, हमारे देश के प्रेसिडेंट सबसे पावरफुल है, फिर कौन है, प्राइम मिनिस्टर है, फिर कौन है, सेंट्रल मिनिस्टर्स है, उसके बाद है चीफ मिनिस्टर। इस प्रकार से एक हायरार्की होती है, समझ गए, जिसको कि ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस कहते हैं। उसी प्रकार के हायरार्की की बात की जा रही है कि भाई हमारे society में gender division क्या है, एक प्रकार का हायरार्किकल social division है। तो हायरार्की कैसे हो गई यहाँ पर, क्योंकि हम देखते हैं अपने आसपास समाज में, आप भी अपने आसपास देखते होंगे कि हमारा जो समाज है इसमें आपको यह दिखेगा कि ज्यादा पावर किसके पास है, ज्यादा पावर मेल्स के पास है, यानी पुरुषों के पास है। और वहीं जो फीमेल्स हैं उनके पास पुरुषों की तुलना में, मेल्स की तुलना में क्या है, कम पावर है। तो ये क्या हुआ, एक प्रकार का हायरार्किकल social division हो गया। सिंपल सी बात है, आप अपने घर में देख लीजिए, आपके घर में ही कोई डिसीजन लेना होता है तो आप अपनी मम्मी को बोलते हैं, मान लीजिए मम्मी को बोलते हैं तो मम्मी बोलती है ओके ठीक है, लेकिन रुक जाओ। क्यों रुक जाओ, पापा आते हैं तो पापा से पूछ करके फाइनल डिसीजन होगा। जनरली लगभग घरों में यह चीज आपको देखने को मिलती है। इसी चीज को यहाँ पर हायरार्किकल social division की बात की जा रही है कि भाई लोग जो है मेल फीमेल जो है वो बराबर नहीं है, मेल्स के पास ज्यादा पावर है, फीमेल्स के पास कम पावर है। इसी प्रकार के social division की ये बात यहाँ पर हो रही है। अब यहाँ पर यह तो ठीक है कि भाई हायरार्किकल social division है, लेकिन जब हम लोग politics की पढ़ाई करते हैं, हम यहाँ पर जब भी आ, हम लोग politics की बात करते हैं, जैसे हम लोग यहाँ पर civics पढ़ रहे हैं, तो बहुत ज्यादा इसको फोकस नहीं किया जाता है। हम लोग caste की बहुत बात करते हैं, इसके अलावा religion की बहुत बात करते हैं, लेकिन इसके ऊपर उतना फोकस नहीं किया जाता है जितना और टॉपिक्स के ऊपर किया जाता है। समझ गए? आगे कहता है कि the gender division tends to be understood as natural and unchangeable. अब क्यों बात नहीं किया जाता है? तो बात यह है कि जो gender बेस्ड division है इसको नेचुरल माना जाता है और साथ में अनचेंजेबल माना जाता है। मतलब कि ये तो भगवान ने बना करके भेजा है, ये तो नेचुरल चीज है। मर्दों और औरतों में फर्क होना चाहिए, मर्दों को पावरफुल होना चाहिए, औरतों को घर का काम संभालना चाहिए। ये चीजें जो है ना हमारे समाज में बैठी हुई है कि ये नेचुरल है, इसको चेंज नहीं करना है और चेंज होना भी नहीं चाहिए। ऐसी बात यहां पर हमारे समाज के लोग मानते हैं।
आगे कहता है कि however it is not based on biology but on social expectations and stereotypes. कहता है कि ये तो बात आपने समझा कि इसको नेचुरल माना जाता है, अनचेंजेबल माना जाता है, लेकिन जो हमारे समाज की व्यवस्था है जहां पर पुरुषों को प्रधान माना जाता है, पावरफुल रखा जाता है, महिलाओं को एक प्रकार से कमतर माना जाता है, उनको घर का काम, बच्चे संभालने का काम, इस प्रकार का काम दिया जाता है, ये रियलिटी में बायोलॉजी के ऊपर बेस्ड नहीं है, बल्कि किस चीज के ऊपर बेस्ड है? सोशल एक्सपेक्टेशन और स्टीरियोटाइप्स के ऊपर बेस्ड है। कैसे भाई, कैसे बेस्ड है? ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर्स में पूछा गया है। क्वेश्चन था सिंपल सा, यही क्वेश्चन था, gender division is not based on biology but on social expectations and stereotypes, support the statement. तो भाई सपोर्ट कैसे करेंगे हम लोग? इसके पक्ष में कुछ बातें बताएंगे। क्या बातें बताएंगे? तो बात यह है, कैसे आप भी जरा सोचिए कि ये हमारे समाज के स्टीरियोटाइप के ऊपर कैसे बेस्ड है, हमारे समाज के सोशल एक्सपेक्टेशन के ऊपर कैसे बेस्ड है। तो ये है कि हमारे समाज में जब बच्चे बड़े हो रहे होते हैं या फिर समाज में समाज कैसे चलेगा, इन टॉपिक्स के ऊपर बात हो रही होती है, तो बच्चों को, मतलब लोगों को, मुझे भी, आपको भी, सभी लोगों को बचपन से ही यह सिखाया जाता है कि यहां पर जो महिलाएं हैं उनका जिम्मेदारी क्या होता है, हाउस वर्क संभालना होता है, साथ में बच्चों का ख्याल रखना होता है। समझ गए? ये एक आपका एक पॉइंट हो गया। इसके बाद ही हमारे समाज में जब आप लोगों के जॉब्स को देखेंगे कि लड़के क्या नौकरी कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, लड़कियां क्या काम कर रही हैं, नौकरी कर रही हैं, तो वहां पर भी आपको दिखेगा सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर, मतलब कि लिंग के आधार पर लोगों के जॉब्स डिसाइड होते हैं कि वो लोग कौन क्या काम करेगा। अगर लड़का है तो बाहर जाकर खेती करेगा, फील्ड में काम करेगा, और महिला है तो वो घर का चूल्हा संभालेगी, बच्चों को संभालेगी। इस प्रकार की बातें होती है। कहता है कि women do all work inside the home such as cooking, cleaning, washing clothes, tailoring, looking after children etcetera. मतलब क्या है? सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर कहने का मतलब क्या है? मतलब लिंग के आधार पर आप क्या कर रहे हैं, कौन क्या जॉब करेगा, ये चीज डिसाइड कर रहे हैं। समझ गए? अब आगे यहां पर मर्दों के बारे में भी, मेन के बारे में भी यही बात कहता है कि men do all the work outside the home. भाई सही बात है, आप अपने घर में ही देख लीजिए कि ज्यादातर घरों में क्या होता है, जो आपकी मां होगी या फिर आपकी फुआ होगी या फिर कोई भी आपके परिवार में आसपास महिलाएं होंगी, उनको आप क्या देखेंगे, ज्यादातर महिलाएं घर का काम संभालती हैं और जो मर्द होते हैं वो क्या करते हैं, बाहर जाकर के नौकरी करते हैं, काम करते हैं। आगे कहता है कि it is not that men can not do house work.
मतलब ऐसा तो है नहीं कि जो लड़के हैं, जो मर्द हैं, उनको घर का काम करने नहीं आता है, खाना बनाने नहीं आता है, या फिर वो झाड़ू नहीं लगा सकते हैं, उनके शरीर में कोई प्रॉब्लम है, ऐसी बात नहीं है। जो मर्द हैं, लड़के हैं, वो घर का काम भी कर सकते हैं और वहीं जो लड़कियाँ हैं वो बाहर का काम भी कर सकती हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यही पॉइंट है कि देखो भाई, बायोलॉजी ऐसा नहीं कहती है। जैसे आप घर में अगर झाड़ू लगा देंगे तो कुछ ऐसा थोड़ी हो जाएगा कि भगवान ने बायोलॉजी में आपको, आपको ब्रीदिंग में प्रॉब्लम हो जाएगा या फिर थिंकिंग आपका खत्म हो जाएगा। नहीं, आप नेचुरली वो काम कर सकते हैं जो महिलाएँ कर रही हैं, और वहीं आप अगर लड़की हैं तो वो आप वो भी काम कर सकते हैं जो लड़के कर रहे हैं। मतलब बाहर जाकर के फील्ड में काम करना, जॉब करना, खेती करना, कुछ भी कर सकते हैं। तो रियलिटी क्या है, समझ के आया कि भाई ये जो चीजें हैं कि भाई सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर है या फिर हमारा जो हायरार्किकल डिवीजन है society में gender बेस्ड, वो क्या है, वो हमारा society के सोशल एक्सपेक्टेशन और स्टीरियोटाइप के ऊपर बेस्ड है, बायोलॉजी के ऊपर बेस्ड नहीं है। क्यों? क्योंकि जो मर्द काम करते हैं और जो औरतें काम करती हैं, दोनों एक दूसरे के काम को परफॉर्म कर सकते हैं, आसानी से कर सकते हैं। और इसको एग्जाम्पल के तौर पर समझाया भी गया है। कहता है कि it is not that men can not do house work, they simply think that it is for women to attend to these things. मतलब कि समाज के जो मर्द हैं वो ऐसा नहीं है कि घर के काम नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि उनके मन में ये बैठा हुआ है, उनके मन में ये विचार है कि जो घर का काम है वो महिलाओं को करना चाहिए, महिलाओं को संभालना चाहिए। समझ गए? आगे कहता कि when these jobs are paid for, men are ready to take up these works. Important point है भाई कि अगर कभी कहीं पर सर्वेंट का जॉब हो, झाड़ू लगाने की नौकरी हो, या फिर कहीं पर कोई रेस्टोरेंट है वहाँ पर खाना बनाने की नौकरी हो, तो वहाँ पर आपको मर्द काम करते हुए मिल जाएँगे। मतलब क्या? मतलब जब वेतन मिलता है, जब पैसा मिलता है, तो जो काम आप घर में करते हैं वही काम करने के लिए मर्द तैयार हो जाते हैं। जैसे आप होटलों में जाएँगे तो वहाँ पर रेस्टोरेंट में आपको ज्यादातर मर्द काम करते हुए मिलेंगे। वहीं अगर आप होटल में जाते हैं, कहीं पर आपको क्लीनिंग का काम है, वहाँ पर भी आपको बहुत संख्या में मर्द मिल जाएँगे। मतलब जो काम आपका घर में है वो काम अगर उसके लिए पैसा मिले तो मर्द बाहर जाकर के वो काम करते हैं। इसी प्रकार से अगर हम लोग देखें, अगर महिलाओं की बात करें तो ऐसा तो है नहीं कि सारी महिलाएँ घर में बैठी हुई हैं। बहुत सारी महिलाएँ ऐसी हैं जो कि बाहर जाकर के फील्ड में जॉब कर रही हैं। जैसे कि अगर हम लोग गाँवों की बात करें, अगर हम शहरों की बात छोड़ देते हैं, गाँवों की बात करते हैं, तो गाँव में भी बहुत सारे फिजिकल वर्क जो होते हैं वो महिलाओं द्वारा किए जाते हैं। जैसे कि पानी लाने का काम, आप अगर गाँव कभी गए होंगे, आप गाँव जाते होंगे तो वहाँ पर पानी कई बार होता है कि दूर से लाना होता है, तो वो लाने का काम कौन करता है? महिलाएँ करती हैं, फिजिकल वर्क करती हैं। इसी प्रकार से अब तो मान लीजिए हर घर में गैस अवेलेबल हो गया है, पहले लकड़ी पर खाना बनता था, लकड़ी के चूल्हे पर। तो लकड़ी कलेक्ट करने का काम, वुड को कलेक्ट करने का काम कौन करता था? महिलाएं करती थी। तो ऐसा नहीं है कि आज जाकर के आपके समाज में महिलाएं बाहर फील्ड का वर्क कर रही हैं, नहीं, पहले से भी गांवों में भी महिलाएं जो हैं वो फील्ड का वर्क करती रही हैं, फील्ड में वो काम करती रही हैं। इसी प्रकार से अगर हम अर्बन एरिया शहरों की बात करें तो यहां पर जो गरीब महिलाएं होती हैं वो डोमेस्टिक हेल्पर के रूप में काम करती हैं। मतलब कि जो दाई नौकर के रूप में होता है कि आपके घर में खाना बनाने का काम या फिर सफाई करने का काम, वो भी ज्यादातर आपको महिलाएं ही मिलेंगी जो कि ये काम करती हैं। और इसी प्रकार से जो मिडिल क्लास महिलाएं हैं, मतलब कि जैसे जिनकी आमदनी कुछ अच्छी है, वो क्या करती हैं, ऑफिसेज में जाकर के काम करती हैं, नौकरियां करती हैं। तो महिलाओं को भी आप देख रहे हैं कि वो जाकर के बाहर फील्ड में वर्क कर रहे हैं, और वहीं पर पुरुषों को भी आप देख रहे हैं कि जो जिन कामों को महिलाओं का काम माना जाता है वो काम पुरुष भी कर रहे हैं। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं। आगे यहां पर कहता है कि in fact the majority of women do some sort of paid work. ज्यादातर महिलाएं किसी न किसी प्रकार का पेड वर्क करती हैं, ऐसा काम करती हैं जिनसे उनको आमदनी मिले। In addition to domestic labour, मतलब कि घर का काम करते हुए, घर के सारे जिम्मेदारियों को संभालते हुए जा करके बाहर पेड वर्क करती है। But their work is not valued and does not get recognition. लेकिन उनकी जो काम है, उनका जो काम है उसको बिल्कुल भी वैल्यू नहीं दिया जाता और उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता। मतलब कि जो काम वो घर में करती हैं, बच्चों को संभालने का काम, घर का खाना बनाने का काम, उसको वैल्यू नहीं दिया जाता है, रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता है। अब यहां पर बात है कि इस प्रकार के डिवीजन ऑफ लेबर का क्या असर हुआ है, क्या उससे फर्क पड़ा है। तो यहां पर कहता है कि the result of this division of labour is that although women constitute half of the humanity, their role in public life specially politics is minimal in most societies. अब यहां पर कहता है कि देखो हमारे समाज में, समाज मतलब कि पूरी दुनिया की बात हो रही है यहां पर, हमारी पूरी दुनिया में अगर हम मर्दों और औरतों का रेशियो निकालें तो वो मतलब आपको वन इज टू वन लगभग मिलेगा, लगभग मतलब जितने पुरुष हैं उतनी महिलाएं हैं, ये तो चीज हमें पता है। लेकिन जब हम पब्लिक लाइफ की बात करते हैं, पब्लिक लाइफ का मतलब सिर्फ यहां पर politics की बात नहीं हो रही है, पब्लिक लाइफ का मतलब सभी प्रकार से पब्लिक लाइफ हो गया, चाहे आपके गांव में गैदरिंग हो रहा है, शहरों में कुछ फंक्शन हो रहा है, जैसे दुर्गा पूजा होता है, सरस्वती पूजा होता है, वहां पर जो इवेंट्स होते हैं, या फिर society में क्या होना चाहिए नहीं होना चाहिए उसको डिसाइड करने के लिए मीटिंग्स बुलाए जाते हैं, बहुत तरीके के इवेंट्स होते हैं पब्लिक लाइफ में।
उन सभी पब्लिक लाइफ के इवेंट्स में या फिर politics में खास कर की आप देखेंगे कि जो महिलाएँ हैं उनका रोल क्या होता है, मिनिमल होता है, मतलब बिल्कुल ना के बराबर। जैसे उदाहरण के लिए आप अपने देश का पार्लियामेंट ही देख लीजिए, पार्लियामेंट में कितनी महिलाएँ हैं, 10-15% मात्र महिलाएँ हैं। अगर हम लोग स्टेट असेंबलीज की बात करें तो वहाँ पर 5% भी महिलाएँ नहीं हैं। तो ये क्यों है? ये इसलिए है कि हमने क्या किया है, डिवीजन ऑफ लेबर कर दिया है, सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर। मतलब कि घर के बाहर का काम कौन करेगा, पुरुष करेंगे। तो घर के बाहर जितने भी काम है जिसमें politics वगैरह भी आ जाता है, सब कौन करते हैं, पुरुष करते हैं। महिलाएँ क्या करती हैं, महिलाएँ घर संभालने का काम करती हैं, तो उनको मौका नहीं मिल पाता कि वो बाहर जाकर के जॉब करें या फिर बाहर politics में शामिल हो, पब्लिक लाइफ में शामिल हो, ये चीजें आप नहीं देखने पाते हैं। आगे कहता है कि earlier only men were allowed to participate in public affairs. शुरुआत में क्या था, जब शुरुआत में डेमोक्रेसी वगैरह आ रही थी तो जो पुरुष थे उनको ही सिर्फ ये चांस दिया जाता था कि आप politics में आ सकते हैं, politics में वोट कर सकते हैं या फिर चुन करके लीडर बन सकते हैं। जैसे आपने फ्रेंच रिवॉल्यूशन पढ़ा था, फ्रेंच रिवॉल्यूशन हुआ था, उसके बाद वहाँ पर डेमोक्रेसी भी आ गई थी, मतलब लोग वोट देने लगे थे। लेकिन जो वोट देने लगे थे लोग, उस वोट देने के अधिकार में सिर्फ पुरुषों को शामिल किया गया था, महिलाओं को शामिल नहीं किया गया था। और ये बहुत सारे देशों की कहानी है कि वहाँ पर जब डेमोक्रेसी आई तो अधिकार वोट देने का सिर्फ और सिर्फ पुरुषों को दिया गया, महिलाओं को नहीं दिया गया। समझ गए? आगे कहता है कि gradually the gender issue was raised in politics. भाई आगे चल करके बहुत बड़े स्तर पर महिलाओं के अधिकार की बात होने लगी, यहाँ पर इक्वालिटी की बात होने लगी, politics में महिलाओं की रिप्रेजेंटेशन की बात होने लगी। तो ये टॉपिक बहुत बढ़ चढ़कर उठाया गया और बहुत सारे महिलाओं ने बहुत सारे संगठन बनाए और पूरी दुनिया के अलग-अलग देशों में क्या किया, इक्वल राइट्स के लिए आंदोलन किया कि भाई हमको भी इक्वल राइट्स चाहिए, हमको भी लीडर बनना है, नेता बनना है, हमको भी पब्लिक लाइफ में जाना है, हमको भी बराबर का अधिकार होना चाहिए। और धीरे-धीरे समाज में क्या हुआ, उसका एक्सेप्टेंस हुआ और वो अधिकार दिए गए। ठीक है, आगे कहता है कि there were agitations in different countries for the extension of voting right to women. वही बात है भाई, हमने फ्रांस का उदाहरण देखा, फ्रांस में आपको जब फ्रेंच रिवॉल्यूशन हुआ उसके बाद बहुत सारे इवेंट्स हुए, आपने तो पढ़ा है। तो उन सभी चीजों के दौरान जब भी डेमोक्रेसी की बात आई तो वहाँ पर महिलाओं को वोटिंग का अधिकार नहीं दिया गया था। जबकि यहाँ पर मैं बता दूँ कि हमारे देश के आजाद होने के बाद जाकर के फ्रांस में महिलाओं को वोटिंग का अधिकार दिया गया था। मतलब हमारा देश 1947 में आजाद हुआ, उस समय हमारे देश में महिलाओं को वोटिंग का अधिकार मिल गया, लेकिन उसके बाद जाकर के फ्रांस में महिलाओं को वोटिंग का अधिकार दिया गया। इसी प्रकार के आपको प्रोटेस्ट दुनिया के बहुत सारे देशों में हुए कि महिलाओं को क्या मिले, वोटिंग का अधिकार मिले, साथ में लीडर बनने का अधिकार मिले कि वो जाकर के सरकार में बैठने पाए। समझ गए?
अब आगे कहता है कि these agitations demanded enhancing the political and legal status of women and improving their educational and career opportunities. अब यहां पर यह चीज आपको थोड़ा सा समझना होगा, क्या कह रहा है भाई, demanded enhancing the political and legal status of women. इसका क्या मतलब हुआ? पॉलिटिकल में तो आप समझ गए, पॉलिटिकल का मतलब हुआ कि भाई हम politics में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वोट दे सकते हैं, लीडर बन सकते हैं, पब्लिक लाइफ में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लीगल स्टेटस का क्या मतलब हुआ? लीगल स्टेटस का मतलब यह है कि बहुत सारे देशों में पहले यह प्रावधान था, मतलब अभी भी जैसे ईरान में है और भी सऊदी अरब में है और भी कई देशों में है, कि जो पुरुष हैं उनको लीगली ज्यादा पावर दिया गया था, महिलाओं को उतने पावर्स नहीं दिए गए थे। जैसे अगर कोई महिला है वो अपने पेरेंट्स के बिना मर्जी के शादी नहीं कर सकती थी, ये अधिकार महिला को नहीं था। पेरेंट्स मतलब पेरेंट्स मतलब पिताजी खासकर, उनकी मर्जी से शादी होगा, जो उनके पिताजी चाहेंगे होगा। मतलब इस प्रकार से कि जो महिला है उसको एक गार्जियन की जरूरत है। अगर शादी हो चुकी है तो उसका हस्बैंड सारी चीजें डिसाइड करेगा, और शादी नहीं हुई है तो उसके पेरेंट्स मतलब कि फादर सारी चीजें डिसाइड करेंगे। ये चीजें पहले व्यवस्था थी, लीगली ये अधिकार महिलाओं को उतना ज्यादा नहीं मिला हुआ था, समझ गए। और एजुकेशनल और कैरियर अपॉर्चुनिटीज तो आप समझ ही रहे हैं, ठीक है। आगे कहता है कि more radical women's movement aimed at equality in personal and family life as well, these movements are called feminist movement. अब यहां पर कहता है कि देखो ये तो हम लोग पब्लिक लाइफ की बात कर रहे हैं, पब्लिक लाइफ में पॉलिटिकल स्टेटस अच्छा हो या फिर लीगल स्टेटस अच्छा हो, उनका एजुकेशनल और कैरियर, कैरियर स्टेटस अच्छा हो, लेकिन आगे चलकर जब लोगों ने इन चीजों को एक्सप्लोर किया, इन चीजों के ऊपर स्टडी किया और भी बातें की, तो ये बात आया कि देखो भाई महिलाओं की स्थिति सिर्फ हमें पब्लिक लाइफ में नहीं सुधारनी है बल्कि प्राइवेट लाइफ में भी सुधारनी है। मतलब जैसे घर में अगर हम देखें तो घर में हमने क्या शुरू में ही क्या बात किया था कि एक हायरार्किकल स्ट्रक्चर होता है कि आपके पिताजी के पास ज्यादा पावर है, माताजी के पास कम पावर है, जो पापा बोलेंगे वही होगा, मां बोलेगी तो उस, उसकी बात की उतनी वैल्यू नहीं होती है। तो यहां पर भी पर्सनल लाइफ में भी, फैमिली लाइफ में भी क्वालिटी लाने की बात की गई कि सभी लोगों को हर चीज का अधिकार होना चाहिए। जैसे कि डाइवोर्स का अधिकार, कि कोई महिला है अगर वो अपने हस्बैंड से खुश नहीं है वो जाकर के डाइवोर्स ले सकती है, दोनों में से मतलब हस्बैंड वाइफ में से कोई भी डाइवोर्स ले सकता है। इस प्रकार के इश्यूज को लाने की बात की गई कि हम क्या करेंगे, इक्वालिटी लाएंगे फैमिली में भी और साथ में पर्सनल लाइफ में भी। अब ये फेमिनिस्ट का डेफिनेशन आपसे पूछा जा सकता है, तो फेमिनिस्ट का डेफिनेशन तो आपकी किताब में ही दिया गया, छोटा सा सिंपल सा वन नंबर में हो सकता है। क्या है, क्या है, a woman or a man who believes in equal rights and opportunities for women and men. मतलब कि मर्दों और औरतों के बीच बराबर अधिकार में विश्वास रखने वाले लोगों को क्या कहा जाता है, फेमिनिस्ट कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर आगे बढ़े तो आगे कहता है कि political expression of gender division and political mobilisation, political mobilisation on this question help to improve women's role in public life. वही बात है कि जब यहाँ पर हमने क्या किया, पॉलिटिकली एक्सप्रेस किया gender division को। अब हम क्या समझ रहे हैं, हम समझ रहे हैं कि भाई क्या असर पड़ा हमारे politics के ऊपर जब हमने gender को पॉलिटिकल मुद्दा बनाकर उठाया, उसके ऊपर बातचीत किया, पॉलिटिकली एक्सप्रेस किया, तो क्या असर पड़ा? तो भाई अच्छा असर पड़ा। क्या असर पड़ा भाई? तो women's role in public life क्या हो गया, इंप्रूव कर गया। महिलाओं की स्थिति पब्लिक लाइफ में बहुत ही इंप्रूव कर गई। कैसे? उदाहरण क्या है, सिंपल सी बात है कि आज के समय में अगर आप देखें, हाई पेइंग जॉब्स को देखें, इंपॉर्टेंट जॉब्स को देखें, जैसे कि साइंटिस्ट हो गए, डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर, मैनेजर, बहुत सारे जॉब्स हैं जहाँ पर पहले महिलाएँ नहीं शामिल होती थी, वहाँ पर अब बहुत बड़े स्तर पर क्या होता है, महिलाएँ शामिल होती हैं, महिलाएँ आपको नौकरी करती हुई मिल जाएँगी। इसी प्रकार से टीचर्स के रूप में, मतलब जो नौकरियाँ पहले महिलाओं के लिए अच्छी नहीं मानी जाती थी, वहाँ पर आपको बड़े स्तर पर महिलाएँ अब काम करते हुए मिल जाएँगी। इसके साथ ही अगर हम लोग देखें, दुनिया के कई सारे इलाके हैं, जैसे कि स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हैं, जैसे कि स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड हो गया, यहाँ पर जो पार्टिसिपेशन है, मतलब जो एक प्रकार से राइट्स की बात कर लें या फिर पब्लिक लाइफ में पार्टिसिपेशन की बात कर लें, तो महिलाओं का पार्टिसिपेशन पब्लिक लाइफ में क्या है, बहुत हाई है, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग आगे देखें तो आगे कहता है कि in our country women still lag much behind men despite some improvement since independence. ये स्टेटमेंट क्या है, ये स्टेटमेंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है। क्या, क्या क्वेश्चन बनता है भाई, मैं आपको जरा सा बता देता हूँ। जैसे क्वेश्चन पूछा गया है, women still lag behind men in India despite some improvement since independence, analyse the statement. मतलब कि इस स्टेटमेंट को आपको क्या करना है, एनालाइज करना है, सही है गलत है क्या है, उसके सपोर्ट में आपको इस बातें बतानी है। अब इसके साथ ही क्वेश्चन है जो कि यहाँ पर आपको पॉइंट्स में बताऊँगा वो उसके बारे में। Describe the different ways in which the women are discriminated in the Indian society. India में महिलाओं के साथ किस प्रकार से कैसे भेदभाव होता है वो डिस्क्राइब करना है। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि women still lag भी much behind men despite some improvements in since independence. कैसे भाई, तो आइए देखते हैं। कहता है कि ours is still a male dominated patriarchal society. Patriarchal society कहने का मतलब क्या है, पुरुष प्रधान समाज। मतलब कि जो पुरुष होंगे, मर्द होंगे, उनको ज्यादा पावर होगा, उनके पास डिसीजन मेकिंग एबिलिटी होगी। मतलब इसका सिंपल मतलब वर्ड का मतलब देखें तो पिताजी का शासन, इस प्रकार से वर्ड होता है। इसका आपको यहाँ पर मीनिंग भी दिया हुआ है, literary rule by father. Patriarchy का मतलब क्या होता है, रूल बाय फादर, समझ गए। This concept is used to refer to a system that values men more more and gives them power over women. वही चीज है जो मैंने आपको कहा।
अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर क्या कहता है, मतलब यहां पर अब हम देखेंगे कि किस प्रकार से इंडियन society में महिलाओं के साथ भेदभाव होता है या फिर डिस्क्रिमिनेशन होता है, या फिर हम कह सकते हैं डिसएडवांटेज कैसे वो फील करती हैं। तो यहां पर वेरियस वेज बताए गए हैं। पहला क्या है, पहला कि भाई देखो महिलाओं के एजुकेशन को इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता है। अगर हम लोग इंडिया के लिटरेसी रेट को देखें तो इंडिया में 54% महिलाएं जो है लिटरेट हैं और वहीं जो मेल हैं वो कितने हैं, 76% लिटरेट है। ठीक है, लिटरेसी रेट पुरुषों का कितना है 76%, महिलाओं के 54%। ये क्यों है? क्योंकि महिलाओं के एजुकेशन को हम लोग इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं या फिर उनके एजुकेशन पर उतना जोर नहीं दिया जाता है। इसी प्रकार से अगर हम लोग देखें तो कहता है कि जो लड़कियां हैं जो कि स्टूडेंट्स हैं वो उनकी हायर स्टडीज में संख्या क्या है, कम है। प्रोपोर सॉरी प्रोपोर्शन क्या है, कम है। मतलब कि अगर 100 लड़के जा रहे हैं तो 60-70 लड़कियां हैं जो कि हायर स्टडीज में जा रही हैं, ये भी चीज है। आगे यहां पर कहता है कि when we when we look at school results, जब हम स्कूल रिजल्ट्स पर देखते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि महिला जो लड़कियां हैं वो पढ़ने में कमजोर हैं या फिर उनको पढ़ने नहीं आता है, ऐसी बात नहीं है। लड़कियां पढ़ने में लड़कों के बराबर हैं या फिर कहें तो कई मामले में आपको लड़कियां लड़कों से ज्यादा बेहतर मिल जाएंगी। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि but they drop out because parents prefer to spend their resources for their boys education. मतलब क्या, लड़कियां स्कूल क्यों छोड़ देती हैं, पढ़ाई पर ध्यान क्यों नहीं देती हैं? क्योंकि पेरेंट्स का यह फोकस होता है कि जो भी उनके पास रिसोर्सेज है, मतलब जितना भी पैसा है, जो उनकी एबिलिटी है, वो किसके ऊपर खर्च किया जाए, लड़कों के ऊपर खर्च किया जाए, ताकि लड़के जो हैं वो क्या करेंगे, पेरेंट्स को आगे चल के सपोर्ट करेंगे। इस प्रकार के विचार को लेकर के क्या करते हैं पेरेंट्स अपने लड़कों के ऊपर रिसोर्सेज खर्च करते हैं, लड़कियों के ऊपर उतना ध्यान नहीं देते हैं। ठीक है, आगे कहता है कि no wonder the proportion of women among the highly paid and valued jobs is very small. भाई हाईली पेड और वैल्यूड जॉब्स में महिलाओं की संख्या क्या है, कम है। प्रोपोर्शन क्या है, कम है। क्यों कम है? क्योंकि उनके एजुकेशन पर ही ध्यान नहीं दिया जा रहा है, एजुकेशन पर कम ध्यान दिया जा रहा है तो भाई जॉब भी तो कम ही ना मिलेगा, सही बात है। आगे यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है, on an average an Indian woman works 1 hour more than average man every day, yet much of her work is not paid and therefore often not valued. कहता है कि अगर आप जनरली देखें, एवरेज निकाल करके देखें तो इंडिया में जो महिलाएं हैं पुरुषों की तुलना में एक घंटा ज्यादा काम करती हैं डेली, लेकिन उनका जो काम है, डेली जो काम है, उसमें बहुत सारा काम फ्री का होता है। फ्री का कहने का मतलब कि घर में बच्चों को संभालने का, खाना बनाने का, इस प्रकार का काम। तो वहां पर तो सैलरी मिल नहीं रहा है, और सैलरी नहीं मिल रहा है तो उनके काम को वैल्यू नहीं दिया जाता है। ठीक है, कर रहे हैं तो कोई कर रहे हैं, कोई खास नहीं है। मतलब कि कई बार होता है कि महिलाएं जो घर में काम करती हैं उनको क्या किया जाता है कि भाई कुछ नहीं करती हैं, ये कुछ नहीं करती, इस प्रकार से कहा जाता है। मतलब क्या, मतलब कि जो घर में बिना सैलरी का काम महिलाओं द्वारा किया जाता है उसको वैल्यू नहीं दिया जाता है। आगे अगला पॉइंट क्या कहता है? कहता है कि इन इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट 1976, अब यहां पर क्या है कि एक एक्ट लाया गया था 1976 में, उसमें यह तय किया गया था, सरकार ने यह कानून बना दिया कि अगर आप इक्वल काम करते हैं तो आपको क्या मिलेगा, इक्वल वेज मिलेगा। मतलब कि अगर मैं एक घंटा काम करूं और आप एक घंटा काम करें तो दोनों को को बराबर वेतन मिलना चाहिए, यह सरकारी कानून है, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग देखें तो ज्यादातर एरियाज में जहां पर इस कोई भी जॉब है, जैसे ऑफिस में जॉब हो, स्पोर्ट्स हो, या फिर सिनेमा हो, फैक्ट्री हो, फील्ड हो, कहीं पर हो जहां पर पुरुष और महिला दोनों काम कर रहे हैं, वहां पर जनरली यह देखा गया है कि महिलाओं की जो सैलरी होती है, वेतन होता है, पुरुषों की तुलना में कम होता है, समझ गए, जबकि दोनों बराबर का काम करती हैं, बराबर उन, उनका वर्क होता है। आगे यहां पर देखिए तो आगे क्या कहता है कि in many parts of India parents prefer to have sons and find ways to have the girl child aborted before she is born. और ये काफी सीरियस चीज है। क्या है भाई कि बहुत सारे इंडिया के इलाके ऐसे हैं जहां पर जो पेरेंट्स हैं वो चाहते हैं कि उनको बेटा होना चाहिए, और अगर उनको किसी प्रकार से पता चल जाता है बच्चे के जन्म लेने से पहले कि भाई बेटी होने वाली है, तो उस बेटी को भ्रूण में ही हत्या करने की कोशिश करते हैं, एबॉर्शन करने की कोशिश करते हैं कि भाई बेटी हमें नहीं चाहिए, इसको मार दो, समझ गए। ये काफी सीरियस चीज है। और इस प्रकार के एबॉर्शन की वजह से, सेक्स सेलेक्टिव एबॉर्शन की वजह से इंडिया के कई सारे इलाकों में जो चाइल्ड सेक्स रेशियो है वो काफी हो, काफी कम हो चुका है। जैसे अगर आप नक्शा देखें तो यहां पर आप देख सकते हैं कि किस इलाके में चाइल्ड सेक्स रेशियो कैसा है। ग्रीन वाले इलाके कहने का मतलब क्या है, मतलब कि आपका है 926 से 950, रेड वाला आपका 951 से ऊपर, मतलब ये जो पूरा इलाका है ये आपका क्या है, काफी अच्छा है, ये सारा इलाका, ये सारा इलाका। प्रॉब्लम कहां है, इन इलाकों में प्रॉब्लम है। यहां पर क्या देख रहे हैं आप, जो आप ये येलो कलर का देख रहे हैं, यहां पर पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, जम्मू कश्मीर, यहां पर 875 का चाइल्ड सेक्स रेशियो है। मतलब कि 1000 लड़के हैं तो उनके ऊपर 875 लड़कियां हैं या फिर उससे भी कम है। यह काफी सीरियस चीज है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर क्या कहता है, आगे देखते हैं आगे क्या कहता है। आगे कहता है ratio has fallen below 850 और इवन 800 इन सम स्टेट्स। वही बात है कि कई सारे इलाकों में 800 से भी कम रेशियो हो चुका है। अब आगे कहता है कि there are reports of various kinds of harassment, exploitation and violence against women. मतलब, मतलब महिलाओं के खिलाफ कई प्रकार के आपको अपराध भी होते हैं।
आगे कहता है कि urban areas have become particularly unsafe for women. ये तो चीजें अगर आप न्यूज देखते होंगे तो आपको देखने को मिलता होगा कि कई तरीके के महिलाओं के साथ आपको अपराध होते हैं। जैसे अगर हम लोग बात करें तो यहां पर आपको क्या कहता है, जैसे कि उनके घर में आपको हरासमेंट हो गया, बीटिंग हो गया, इसके अलावा सड़कों पर जब महिलाएं चलती हैं तो भी वो सेफ नहीं होती हैं। तो ये भी एक प्रकार से हम क्या कह सकते हैं, देख सकते हैं कि हमारे society में महिलाओं के साथ किस प्रकार का भेदभाव है, डिस्क्रिमिनेशन है, प्रॉब्लम्स है, ठीक है। आगे यहां पर टॉपिक है वुमेन्स पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन, मतलब जो politics है वहां पर महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन कैसा है, ये चीज अब हम यहां पर बात करेंगे। कहता है कि all this is well known, मतलब जो भी प्रॉब्लम्स हमने बात की gender बेस्ड division से रिलेटेड वो तो सबको पता है, आपने पढ़ लिया, आपको भी पता चल गया। लेकिन अब यहां पर बात है कि इसको सुधारा कैसे जाए। तो भाई सुधारा कैसे जाए, उसके लिए एक चीज जो है जो कि बहुत सारे लोगों का मानना है, बहुत सारे लोगों का, लगभग सभी लोगों का मानना है कि भाई इनके प्रॉब्लम्स के ऊपर ध्यान देना होगा, इनका सॉल्यूशन खोजना होगा। <coughs> अब यहां पर बात है कि प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन कैसे खोजा जाए, इसके ऊपर अटेंशन कौन देगा। तो यहां पर जो महिलाएं या फिर जो ग्रुप्स महिलाओं के अधिकार की बात करती हैं उनको एक प्रकार से इक्वल रिप्रेजेंटेशन या फिर इक्वल society में स्टेटस दिलाने का बात करती हैं, उनका यह मानना है कि भाई क्या होगा कि मतलब महिलाओं की स्थिति अगर हमें सुधारनी है तो क्या करना होगा, महिलाओं को पावर देना होगा। मतलब क्या, महिलाएं अगर पार्लियामेंट में होंगी, महिलाएं अगर सरकार में होंगी तो महिलाओं से जुड़े हुए मुद्दों को वो अच्छे से समझेंगी और उसके ऊपर अच्छे से काम करेंगी। अब यहां पर यही चीज है कि भाई पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन की बात कर रही है, मतलब कि सरकार में लोगों की हिस्सेदारी, ठीक। अब यहां पर देखें तो यहां पर कहता है कि in India the proportion of women in legislature has been very low. अब यहां पर इंडिया में आज के समय में महिलाओं का पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन कैसा है, बहुत ही कम है। अब ये चीज आपके लिए क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां से आपके क्या बनते हैं, क्वेश्चन बनते हैं। अब यहां पर आपको क्वेश्चन पूछा गया है प्रीवियस ईयर में, explain the status of women women's representation in India, India's legislature bodies, ठीक है, लेजिस्लेटिव बॉडीज। तो यहां पर क्या है, महिलाओं का स्टेटस अगर हम देखें तो लोकसभा में महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन कितना है, 14.36%। कब, 2019 में। मतलब हमारा देश हो गया आजाद 70 72 75 साल पहले, और आज तक हमारे समाज में, हमारे पार्लियामेंट में महिलाओं की हिस्सेदारी कितनी है, 14.36% है, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे हम यहां पर क्या देख रहे हैं कि स्टेट असेंबलीज में बात करें तो उनका रिप्रेजेंटेशन कितना है, फाइव फाइव परसेंट से भी कम है। तो हमारे समाज में, हमारे देश में पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन महिलाओं का बहुत ही कम है, ठीक है।
अब यहाँ पर बात करें तो दुनिया से अगर हम लोग कंपेयर करें तो दुनिया से जब हम कंपेयर करते हैं तो महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन हमारे देश में बहुत ही बुरी स्थिति में है। जैसे ये चार्ट देखिए, ये चार्ट में आप देख रहे हैं, ये चार्ट आप में देखेंगे तो इंडिया की क्या स्थिति आप देख रहे हैं। इंडिया में एवरेज पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन कितना है, 11.8%। अब यहाँ पर अलग-अलग आप हिस्सों को देख रहे हैं दुनिया के, नॉर्डिक कंट्रीज ठीक है इतना ज्यादा है 42%, अमेरिका 29%, यूरोप, एशिया, अरब स्टेट, और बताइए यहाँ पर अफ्रीका के देशों से भी बुरी स्थिति है हमारी महिलाओं के पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन के मामले में। तो सोच सकते हैं कि हमारे समाज की कितनी बुरी स्थिति है, ठीक है। अब यहाँ पर आगे बढ़े, आगे आगे बढ़े तो आगे कहता है कि India is behind the average for several developing countries of of Africa and Latin America. In the government cabinets are largely all men male even when a woman becomes the chief minister और द प्राइम मिनिस्टर. अब वही चीज कहता है कि हमारे समाज में, हमारे देश में जो महिलाएँ हैं उनका रिप्रेजेंटेशन, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन दुनिया के कई सारे डेवलपिंग कंट्रीज से कम है। और कई बार क्या होता है कि हमारे देश में मान लीजिए कोई महिला बहुत ही पॉपुलर हो गई, पॉपुलर लीडर बन गई और वो पीएम बन गई या फिर सीएम बन गई, उसके बाद भी जो असेंबली होती है या फिर जो मिनिस्टर्स का कैबिनेट होता है वहाँ पर मेल्स की संख्या ज्यादा होती है। जैसे उदाहरण के लिए आप देख लें, जब इंदिरा गांधी हमारे देश की प्रधानमंत्री थी, उस समय अगर आप कैबिनेट को देखेंगे या फिर पार्लियामेंट को देखेंगे तो वहाँ पर आपको ज्यादा संख्या में कौन मिलेगा, ज्यादा संख्या में पुरुष मिलेंगे। ऐसा नहीं था कि कोई महिला प्रधानमंत्री बन गई है तो पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन महिलाओं का बहुत ज्यादा बढ़ गया है, नहीं, वो सिर्फ अपने पोस्ट पर वहाँ पर बनी हुई है, ठीक है। अब यहाँ पर इसका सॉल्यूशन क्या है, कैसे इस चीज को सुधारा जाए, ये चीज यहाँ पर हम देखें तो उसका एक आंसर क्या है, आंसर एक है कि लीगली बाइंड कर दिया जाए कि महिलाओं का फिक्स प्रोपोर्शन होना चाहिए कि भाई जैसे 33%, 33% जो है महिलाओं का सीट रिजर्व कर दिया जाए कि इतनी महिलाएँ हमारे पार्लियामेंट में, स्टेट असेंबली में, लोकल मीटिंग, लोकल जो गवर्नमेंट होती है वहाँ पर उनका रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। समझ गए? तो ये चीजें जो हैं ये पहले कर दी गई हैं, ये पहले कर दी गई हैं। कहाँ पर की गई हैं? ये चीजें की गई हैं हमारे देश के लोकल गवर्नमेंट में, मतलब कि जो पंचायती राज सिस्टम है, मतलब कि जो हमारे देश के जो पंचायत हैं या फिर म्युनिसिपल बॉडीज हैं, वहाँ पर ये रिजर्वेशन लीगली बाइंडिंग लागू कर दी गई है। मतलब क्या? मतलब कि यहाँ पर हमारे देश में जितनी भी पंचायत की सीटें हैं उनमें से 1/3 सीटें, 33% सीटें महिलाओं के लिए रिजर्व कर दी गई हैं, मतलब कि वहां पर महिलाएं ही चुन करके आ सकती हैं। तो ये काफी अच्छा स्टेप था, ठीक है। और इसका असर ये हुआ है कि आज हमारे देश में करीब 10 लाख की संख्या में हमारे देश में महिलाएं जो हैं वो लीडर के रूप में बैठी हुई हैं, या तो पंचायत में या फिर ब्लॉक में, जिला परिषद में, या फिर मेयर के रूप में, वार्ड पार्षद के रूप में महिलाएं क्या हैं, बैठी बैठी हुई हैं। और यहां से आपका <coughs> क्वेश्चन भी बनता है भाई, क्या क्वेश्चन बनता है? Suggest any three measures to enhance the participation of women in politics. ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन इसी प्रकार का है, explain any five methods to raise the political representation of women in India. कि भाई पांच तरीके बताएं, तीन तरीके बताएं कि कैसे हम लोग महिलाओं का पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन इंक्रीज कर सकते हैं। पहला तरीका क्या हो गया? लीगली बाइंडिंग, कि भाई लीगली बाइंडिंग कर दिया जाए कि महिलाएं जो हैं वो 33% रहेंगी। और ये आगे बता दूंगा मैं कि अभी हमारे देश में ये रूल जो है वो पास कर दिया गया है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर क्या कहता है, यहां पर यही चीज है जो मैंने अभी आपको बताया पंचायत के बारे में कि हमारे देश के जो महिलाएं हैं, महिलाओं का ऑर्गेनाइजेशन है, वुमेन्स ऑर्गेनाइजेशन है, एक्टिविस्ट है, वो लोग इसी प्रकार के रिजर्वेशन की डिमांड कर रहे हैं लोकसभा और स्टेट असेंबली में भी, ताकि महिलाओं का पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन बढ़ाया जा सके। अब देखिए ये किताब है आपका एक साल पुराना, मतलब कि अप्रैल में ही छप गया था 2023 में, लेकिन 2023 में ही जो ये 33% वाला सिस्टम है रिजर्वेशन का महिलाओं के लिए, इसका बिल पास हो चुका है, हमारे देश में यह बिल लागू हो चुका है। अगले 2-4 सालों के बाद जब परिसीमन होगा, समझ गए, डिलिमिटेशन होगा, तब यह चीज लागू कर दिया जाएगा हमारे देश में। अब डिलिमिटेशन क्या होता है? डिलिमिटेशन सिंपली एक प्रोसेस होता है जहां पर जो हमारे देश का इलेक्शन कमीशन है वो हर एक इलाके को वहां के पॉपुलेशन को देख करके, नीड को देख करके, जो असेंबलीज की बाउंड्रीज हैं या फिर जो पार्लियामेंट सीट की बाउंड्रीज हैं उनको चेंज करता है, एडजस्ट करता है। तो वो प्रोसेस अगली बार होगा 2026 के बाद। उसके बाद जब भी परिसीमन होगा, डिलिमिटेशन होगा, ये सिस्टम लागू कर दिया जाएगा, ये रिजर्वेशन लागू कर दिया जाएगा हमारे देश में। समझ गए? ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। यहां पर लिखा हुआ है the bill has not been passed, reality क्या है, पास हो चुका है। क्यों? क्योंकि कुछ महीने पहले पास हुआ है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है कि gender division is an example that some form of social division need to be expressed in politics. मतलब कि gender division को politics में एक्सप्रेस करना जरूरी है, उसको एक्सप्रेस करने से हमको फायदा होता है। क्या फायदा होता है भाई? जो हमारे society का एक सेक्शन है उसको अधिकार मिलते हैं, उसकी बात होती है।
समझ गए कि यहां पर यही चीज कहता है कि this also shows that disadvantaged groups do benefit when social division become a political issue. ठीक है, अब यहां पर आपसे एक यही सिंपल सवाल पूछा जा रहा है कि क्या आपको लगता है कि अगर महिलाओं की बात politics में नहीं उठाई जाती तो क्या उनका इस प्रकार से सिचुएशन बेटर हो सकता था, चेंज हो सकता था? अब यहां पर ये क्वेश्चंस है, तीन पॉइंट्स और पांच पॉइंट आपको लिखने के लिए कह रहा है। तो यहां पर आप पांच पॉइंट्स क्या लिखेंगे? पहला तो लीगली बाइंडिंग हो गया। लीगली बाइंडिंग मतलब क्या? रिजर्व्ड सीट्स। क्या होगा? रिजर्व्ड सीट्स, ये हो गया। दूसरा पॉइंट आप क्या लिखेंगे? दूसरा पॉइंट आप लिखेंगे कि यहां पर जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनमें कुछ सीटें, जैसे पॉलिटिकल पार्टीज जो होते हैं उनमें लीडर होते हैं, महासचिव होते हैं, राष्ट्रीय सचिव होते हैं, बहुत सारे पोस्ट होते हैं। तो पॉलिटिकल पार्टीज में भी क्या होना चाहिए? महिलाओं के इंपॉर्टेंट पोस्ट पर रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। रोल इन पॉलिटिकल पार्टीज, मैं शॉर्ट में लिख दे रहा हूं, पॉलिटिकल पार्टीज। इसके बाद थर्ड क्या है? थर्ड की भाई महिलाओं के लिटरेसी रेट को बढ़ाया जाए। लिटरेसी रेट अगर बढ़ाया बढ़ेगा तो महिलाओं को अपने अधिकारों के बारे में पता चलेगा, वो एक प्रकार से society के बारे में ज्यादा जानेंगी और साथ में अपने अधिकारों की बात करेंगी, साथ में वो लीडर वगैरह भी बनेंगी। इसके साथ ही हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहां पर वुमेन एम्पावरमेंट, एक सेकेंड, वुमेन एम्पावरमेंट कहने का मतलब क्या है? वुमेन एम्पावरमेंट का कहने का मतलब है कि महिलाओं को एक प्रकार से रोल दिए जाए, society में रोल दिए जाए, इंपॉर्टेंट रोल दिए जाए। कोई महिला अगर आगे बढ़ना चाहती है तो उसको आगे बढ़ाया जाए ताकि वो society में इंपॉर्टेंट रोल अदा कर सके। ठीक है, इसी के साथ अगर हम लोग आगे बढ़े तो यहां पर और भी एक दो पॉइंट आप लोग ऐड कर सकते हैं। ठीक है, तो आगे हमारे सामने क्या है? आगे हमारे सामने है अगला टॉपिक। अगला टॉपिक है Religion, कम्युनलिज्म एंड politics. मतलब अब यहां पर हम लोग क्या बात करने वाले हैं? अब यहां पर हम लोग बात करने वाले हैं Religion के बारे में। तो यहां पर यही चीज कहता है कि let us now turn to a very different kind of social division, the division based on religious differences. यानी धर्म के आधार पर जो हमारे society में डिफरेंसेस हैं उसकी बात यहां पर हम करने वाले हैं। मतलब सिंपल जो Religion होता है, जैसे हिंदुइज्म हो गया या फिर क्रिश्चियनिटी हो गया, इस्लाम हो गया, सिखिज्म हो गया, इनके आधार पर जो society में डिवीजन है इसकी हम यहां पर बात करेंगे। कहता है कि this division is not as universal as gender. मतलब कि देखो gender क्या है, एक यूनिवर्सल डिफरेंस है। मतलब दुनिया के किसी भी देश में चले जाओ, दुनिया के किसी भी हिस्से में चले जाओ, society में चले जाओ, वहां पर मेल फीमेल का तुमको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। लेकिन दुनिया में अगर हम बात करें Religion की, तो Religion का डिफरेंस हो सकता है कि कुछ देशों में ना मिले। जैसे इंडिया में बहुत सारे Religion के लोग रहते हैं, बहुत सारे Religion, Religion को मानने वाले लोग रहते हैं, लेकिन दुनिया में कई सारे देश ऐसे हैं जहां पर इस प्रकार का डिफरेंस मौजूद नहीं है, सारे लोग एक ही Religion को मानते हैं। ठीक है, कहता है कि बस but religious diversity is fairly widespread in the world today. कहता है कि देखो Religion जो है gender जैसा यूनिवर्सल नहीं है, लेकिन फिर भी आज के समय में जो रिलीजियस डाइवर्सिटी है वो दुनिया में बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, फैल चुकी है। जैसे यूरोप की अगर तुम बात करो तो यूरोप में आज के 100-200 साल पहले सिर्फ और सिर्फ क्रिश्चियनिटी को मानने वाले लोग रहते थे, लेकिन आज के समय में अगर तुम यूरोप जाते हो, अमेरिका में जाते हो, तो वहां पर तुमको हर धर्म को मानने वाले लोगों की संख्या काफी अच्छी है। समझ गए? कहता है कि many countries including India have in their population followers of different religions. सही बात है, सिंपल सी बात है। आगे कहता है कि as we noticed in the case of Northern Ireland, even when most of the people belong to the same religion, there can be serious differences about the way people practice that religion. अब यहां पर तुमको एक बात बताई जा रही है नॉर्दर्न आयरलैंड के बारे में। अब नॉर्दर्न आयरलैंड क्या एक देश है, तो भाई तुमको इसके एक चैप्टर हुआ करता था, चैप्टर नंबर 3, समझ गए, तो उसमें पढ़ना था, तो वो चैप्टर तुम्हारे सिलेबस से डिलीट हो चुका है, लेकिन ये पॉइंट उसके बारे में बात कर रहा है। तो उस नॉर्दर्न आयरलैंड के बारे में कुछ बातें हम लोग क्या कर लेते हैं, जान लेते हैं। तो यहां पर आपको मैप दिख रहा है। अब मैप को अगर मैं क्लोज करूं, मतलब नजदीक से खोलूं, तो यहां पर है यूनाइटेड किंगडम। अब यूनाइटेड किंगडम आप यहां पर देख रहे हैं, तो ये आपका यूनाइटेड किंगडम है। तो यूनाइटेड किंगडम में आते हैं चार देश, कौन-कौन से? यहां पर आ गया आपका इंग्लैंड, यहां वेल्स, यहां पर आपका स्कॉटलैंड आ गया, और ये है नॉर्दर्न आयरलैंड। अब ये जो नॉर्दर्न आयरलैंड है, ये पूरा आयरलैंड जो आइलैंड है उसका पार्ट है, लेकिन ये यूनाइटेड किंगडम के साथ जुड़ा हुआ है। यहां पर परेशानी क्या है ये जरा सा समझते हैं, तो इसको मैं और जरा सा जूम कर देता हूं। तो यहां पर परेशानी ये है कि जो नॉर्दर्न आयरलैंड है, यहां पर दो ग्रुप्स के लोग रहते हैं। स-, यहां पर सभी लोग क्रिश्चियनिटी मानते हैं, लेकिन क्रिश्चियनिटी में ही दो ग्रुप्स हैं। पहला ग्रुप कौन सा है? पहला ग्रुप है प्रोटेस्टेंट का, प्रो, प्रोटेस्टेंट, ठीक है, और दूसरा क्या है? रोमन कैथोलिक, रोमन कैथोलिक, ठीक है। अब यहां पर ये दो ग्रुप, दो ग्रुप्स हैं। प्रोटेस्टेंट की संख्या कितनी है? लगभग 54% है, 54 या 56% है, और बाकी कौन है? रोमन कैथोलिक की संख्या है। अब यहां पर प्रॉब्लम क्यों है? प्रॉब्लम इसलिए है क्योंकि ये जो आयरलैंड ग्रुप है, मतलब आयरलैंड कंट्री है, यहां पर, यहां पर कौन रहते हैं? यहां पर ज्यादा संख्या है कैथोलिक लोगों की, कैथोलिक लोगों की ज्यादा संख्या है। तो यहां पर नॉर्दर्न आयरलैंड में जो कैथोलिक को मानने वाले लोग हैं, कैथोलिक पंथ को फॉलो करने वाले लोग हैं, वो चाहते हैं कि ये पूरा देश जो है वो यहां पर आयरलैंड के साथ जुड़ जाए। और वहीं यहां पर जो प्रोटेस्टेंट है, प्रोटेस्टेंट धर्म को जो मानते हैं, वो यूनाइटेड किंगडम के साथ जुड़ा हुआ रहना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि यूनाइटेड किंगडम जो है, खास करके इंग्लैंड जो है, वो प्रोटेस्टेंट धर्म को मानता है, इस वजह से।
तो इसी वजह से नॉर्दर्न आयरलैंड में दोनों ग्रुप में क्या चलता है, एक प्रकार का कंफ्लिक्ट चलता है। समझ गए? यही बात यहां पर आपको इसके बारे में बेसिक मैंने बता दिया दो लाइन तीन लाइन में, ताकि आपको जो जरूरी चीजें हैं वो क्लियर हो जाए। अब यहां पर यही चीज कहता है, क्या कह रहा है फिर से इसको देखते हैं। कहता है कि many countries including India have in their population followers of different religion, ये तो ठीक बात है। As we noticed in case of Northern Ireland, Northern Ireland के मामले में जैसे हमने देखा समझा कि जब किसी भी देश में एक ही Religion को मानने वाले लोग रहते हों, वहां पर भी Religion के आधार पर कंफ्लिक्ट हो सकता है। तो नॉर्दर्न आयरलैंड का आपने उदाहरण समझ लिया। इसी प्रकार से जब आप मुस्लिम कंट्रीज को देखते हैं तो वहां पर भी कंफ्लिक्ट होता है, सिया सुन्नी का कंफ्लिक्ट होता है। साथ में इंडिया में भी अगर आप देखें तो लोग अगर हिंदुइज्म को मानते हैं तो उसमें भी, हिंदुइज्म में भी कई सारे सेक्ट हैं, कई सारे ग्रुप हैं जो कि आपस में क्लैश करते रहते हैं। तो बात यहां पर यह है कि जब हम रिलीजियस डिफरेंसेस की बात करते हैं तो उसका सिर्फ और सिर्फ मतलब आपका हिंदुइज्म और इस्लाम और क्रिश्चियनिटी नहीं होता है, बल्कि उनके अंदर भी जो अलग-अलग सेक्ट हैं उनको भी हम यहां पर एड्रेस करते हैं, उनकी भी बात करते हैं। समझ गए? तो आगे यहां पर अगर हम लोग बात करें तो यहां पर यही चीज कहता है कि even when most most of the people belong to the same religion there can be serious differences about the way people practice that religion. ठीक है भाई, आगे यहां पर बढ़े तो आगे क्या कहता है, अब यहां पर कुछ आपको स्टेटमेंट दिए गए हैं। ठीक है, अब यहां पर एक और चीज है, एक पॉइंट मैं छोड़, छोड़ दिया था। कहता है कि unlike gender differences the religious differences are often expressed in the field of politics. Gender differences के बारे में हमने पढ़ा कि उसको politics में बार-बार एक्सप्रेस नहीं किया जाता है, उसको एक प्रकार से फोकस नहीं किया जाता है। लेकिन जब हम Religion की बात करते हैं तो Religion को politics में हमेशा उठाया जाता है। सिर्फ और सिर्फ इंडिया में नहीं, दुनिया के सभी देशों में जो politics है वहां पर Religion की भरपूर बात होती है, खूब बात होती है। समझ गए? अब यहां पर कुछ स्टेटमेंट्स हैं जो कि आपको पढ़ने हैं और समझने हैं। ठीक है, स्टेटमेंट क्या है? सबसे पहला स्टेटमेंट है गांधी जी का कि गांधी जी कहा करते थे कि जो Religion है उसको politics से आप कभी भी अलग नहीं कर सकते हैं। समझ गए? ये उनका स्टेटमेंट था। अब इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यहां पर उनका कहना था कि देखो जो Religion है वो Religion का मतलब क्या कह रहे थे, Religion का मतलब कह रहे थे कि जो वैल्यूज हैं Religion के, जैसे धर्म हमें क्या सिखाता है, धर्म हमें सिखाता है कि हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, किसी के साथ अन्याय नहीं करना चाहिए, अत्याचार नहीं बोलना करना चाहिए, हमें हमेशा सच्चाई का साथ देना चाहिए, हमें हमेशा इंसानों की मदद करनी चाहिए। इस प्रकार की जो वैल्यूज हैं धर्मों की, उनकी बात यहां पर गांधी जी कर रहे थे कि जो गाइडिंग वैल्यूज हैं वो यहां पर आप कभी भी politics से अलग नहीं कर सकते हैं धर्मों के। समझ गए? तो यहां पर उनका कहना था, he believed that politics must be guided by ethics drawn from religion.
मतलब जो एथिक्स है Religion का, उससे हमको politics को गाइड करना चाहिए। politics हमें धर्म द्वारा जो अच्छी बातें सिखाई जाती हैं उसके आधार पर करनी चाहिए, ठीक है। अब यहां पर आगे दूसरा पॉइंट क्या कहता है, कहता है कि human right groups in our country have argued that most of the victims of the communal riots in our country are people from religious minorities. मतलब यहां पर जो ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स हैं, जो ह्यूमन राइट्स को देखते हैं कि भाई किसी के साथ कोई भेदभाव अत्याचार हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो इनका कहना है कि देखो भाई कभी भी किसी भी देश में अगर दंगा होता है, हमारे देश की खासकर यहां पर क्योंकि इंडिया के, इंडिया को फोकस करके हम स्टडी कर रहे हैं, तो कभी भी अगर दंगा होगा या फिर किसी भी प्रकार का कंफ्लिक्ट होगा तो उसमें ज्यादा नुकसान किसको होता है, ज्यादा नुकसान होता है रिलीजियस माइनॉरिटीज को। जो माइनॉरिटीज हैं मतलब जिनकी संख्या कम है, उनके साथ ज्यादा भेदभाव, ज्यादा अत्याचार होता है। They have demanded that the government take special step to protect religious minorities. Religious minorities को बचाने के लिए सरकार को कुछ स्पेशल स्टेप्स लेने चाहिए। आगे यहां पर क्या कहता है, आगे कहता है कि women's movement has argued that family laws of all religious religions discriminate against women. जो महिलाओं के अधिकारों की बात करते हैं, महिलाओं के अधिकारों के लिए फाइट करते हैं, उनका कहना यह है कि देखो जितने भी धर्म हैं, सभी धर्मों के जो फैमिली लॉज हैं, फैमिली लॉज कहने का मतलब भाई मतलब परिवार से जुड़े हुए कानून, मतलब कि पिताजी की संपत्ति किसको मिलेगी, बेटा को मिलेगी कि बेटी को मिलेगी, आप किसको एडॉप्ट कर सकते हैं, एडॉप्ट का क्या रूल प्रोसीजर होगा, इस प्रकार से डाइवोर्स कैसे होगा या फिर शादियां कैसे होंगी, इस प्रकार के जो नियम कानून हैं धर्मों के, वो क्या करते हैं, महिलाओं के साथ भेदभाव करते हैं। सभी धर्मों के जो नियम कानून है वो महिलाओं के साथ भेदभाव करते हैं। तो इसलिए यहां पर ये जो वुमेन्स मूवमेंट है, जैसे कि फेमिनिस्ट मूवमेंट हो गया, इस प्रकार के जो भी मूवमेंट चल रहे हैं, इससे जुड़े हुए लोगों का डिमांड है कि सरकार क्या करे, स्पेशल लॉज बनाए या फिर जो कानून है उनको चेंज करे, ताकि कानून को ज्यादा इक्विटेबल बनाया जा सके, ज्यादा एक प्रकार से बराबर बनाया जा सके दोनों पक्षों के लिए। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या कहता है, आगे कहता है कि all these instances involve a relationship between religion and politics. तीन पॉइंट हमने समझे, तीन पॉइंट हमने देखा, तीनों पॉइंट Religion और politics से जुड़े हुए हैं। लेकिन यहां पर ये तीनों पॉइंट में कुछ ऐसा गड़बड़ नहीं था या प्रॉब्लमेटिक नहीं था कि जिससे हमको कोई प्रॉब्लम हो। अब यहां पर बात है कि ideas, ideals and values drawn from different religions can and perhaps should play a role in politics. मतलब जो तीन पॉइंट हमने देखे कि जैसे हम लोग को जो Religion है वो Religion के आइडियल्स को फॉलो करना चाहिए politics में, उसके हिसाब से politics करनी चाहिए, बिल्कुल अच्छी बात है। इसी प्रकार से अगर हम लोग देखें तो जो रिलीजियस ग्रुप्स हैं उनके पास राइट होना चाहिए कि वो एक रिलीजियस ग्रुप के रूप में अपने इंटरेस्ट, अपने नीड, अपने डिमांड को सरकार के सामने रख सके कि भाई हम लोग हिंदू हैं, हम लोगों को ये चाहिए, हम लोग मुस्लिम हैं, हमारे साथ ये गड़बड़ हो रहा है, हमको ये चाहिए। क्रिश्चियंस अपनी बात रख सके कि भाई हम, हमको एज अ धर्म ये चीज हमको कमी है, ये चाहिए। तो ये एक प्रकार से लोगों का अधिकार है कि लोग अपने धर्म के आधार पर एक समूह के रूप में सरकार से कुछ डिमांड कर सकते हैं, कुछ मांग सकते हैं, उसमें, अ, कुछ कहीं पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब यहां पर आगे कहता है those who hold political power should sometime be able to regulate, regulate the practice of religion so as to prevent discrimination and oppression. अब यहां पर कहता है कि देखो एक पक्ष क्या है कि भाई जो रिलीजियस ग्रुप है वो अपनी मांग रख सकें सरकार के सामने, अपना ऑर्गेनाइजेशन बना सकें या फिर एक प्रकार से अपनी बातें रख सकें। दूसरा साइड ये है कि सरकार के पास ये पावर होना चाहिए कि सरकार धर्मों के कामकाज में भी दखल दे सके। क्यों दखल दे सके? क्योंकि धर्मों में कई सारे कानून ऐसे होते हैं जो कि लोगों के साथ भेदभाव करते हैं और उन भेदभावों को रोकने के लिए सरकार के पास ये अधिकार होना चाहिए कि सरकार क्या कर सके, Religion में भेद, Religion में इंटरफेयर कर सके। जैसे अगर हम लोग उदाहरण के रूप में देखें तो उदाहरण के लिए के रूप में जो हमारा अनटचेबिलिटी का सिस्टम था उसको सरकार ने बैन किया, ठीक है। इसी प्रकार से अलग-अलग धर्मों में बहुत सारी ऐसी प्रथाएं हैं जो कि गड़बड़ हैं, जो कि सही नहीं है, किसी के साथ भेदभाव करती हैं, तो उसको खत्म करने का अधिकार सरकार के पास होना चाहिए। This political act are not wrong as long as they treat every religion equally. मतलब कि अगर सरकार Religion में इंटरफेयर कर रही है, लोग एज अ Religion ग्रुप बना करके सरकार से कुछ डिमांड कर रहे हैं या कुछ भी एक्टिविटी हो रही है, वो एक्टिविटी बिल्कुल सही है। कब तक सही है? जब तक कि लोगों को इक्वली ट्रीट किया जाता है, किसी के साथ भेदभाव नहीं होता है। जैसे ही आप किसी के साथ भेदभाव करना शुरू करते हैं या फिर लोगों को इक्वल मानना खत्म कर देते हैं, लोगों के साथ, अ, ऊंचा नीचा मानने लगते हैं, ये सारे अधिकार, सारी बातें खत्म हो जाती हैं, ठीक है। अब इसी चीज से जुड़ा हुआ हमारा यहां पर टॉपिक है। टॉपिक क्या है? कम्युनलिज्म है, ठीक है। अब ये क्या होता है भाई, कम्युनलिज्म की बात कर लेते हैं। तो कम्युनलिज्म क्या है? कम्युनलिज्म ये है कि आपको एक ऐसा सिचुएशन है, जैसे डेफिनेशन में आपको बोल देता हूं, एग्जामिनेशन में ये पूछ सकता है। तो definition, communalism is a situation when beliefs of one religion are presented as superior to those of other religion, when demand of one religion are formed in opposition to other religion, ठीक है। ये शॉर्ट में मैंने लिखा था, यहीं से उठाकर लिखा है, कहीं अलग से नहीं लाया है, इसी में से लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसको मैं अब एक्सप्लेन करके पढ़ा देता हूं। कहता है कि the problem begins when religion is seen as the basis of the nation. Problem कब आता है भाई? हमने देखा कि लोग जो है रिलीजियस ग्रुप बना सकते हैं, अपनी बातें रख सकते हैं, अपने डिमांड रख सकते हैं। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम तब है जब हम ये मान लेंगे कि भाई हमारा Religion सबसे बढ़िया और साथ में हमारे देश में सिर्फ और सिर्फ हमारा Religion चलेगा, किसी और का Religion नहीं चलेगा, तब प्रॉब्लम आता है। जैसे यहां पर हमारा जो नॉर्दर्न आयरलैंड का उदाहरण मैंने आपको बताया, देखिए यहां पर चैप्टर थ्री लिखा हुआ है। क्यों भाई, क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि पिछले साल तक चैप्टर थ्री एक दूसरा चैप्टर होता था जो कि इस साल डिलीट हो चुका है, समझ गए। तो कहता है कि the example of Northern Ireland in chapter three shows the dangers of such an approach to the nationalism. अब यहां पर यही प्रॉब्लम था, कहां पर यही प्रॉब्लम था नॉर्दर्न आयरलैंड में, कि जो नॉर्दर्न आयरलैंड के लोग थे, चाहे वो प्रोटेस्टेंट हो चाहे वो कैथोलिक हो, दोनों धर्म के आधार पर कंट्री बनाना चाहते थे कि भाई हमारे देश में कैथोलिक धर्म चलेगा, हमारे देश में प्रोटेस्टेंट धर्म चलेगा। इसी वजह से वहां पर पूरा कम, एक प्रकार से फाइट चल रहा था। दो ग्रुप्स बन चुके थे, नेशनलिस्ट ग्रुप, यूनियनिस्ट ग्रुप बन चुके थे, जो कि एक चाहता था कि आयरलैंड के साथ जुड़ जाए, एक चाहता था यूनाइटेड किंगडम के साथ जुड़ जाए, और इस वजह से हजारों लोगों की मौत हो गई, बहुत सारे लोग बेघर हो गए, बहुत सारी घटनाएं हुई, ठीक है। अब यहां पर आगे कहता है कि the problem becomes more acute when religion is expressed in politics in exclusive and partisan terms, when one religion and its follower are pitted against another. Problem, ये कम्युनलिज्म का प्रॉब्लम बहुत बड़ा कब हो जाता है? तब हो जाता है जब Religion को politics में एक्सक्लूसिव टर्म्स में या फिर पार्टीशन टर्म्स में सामने रखा जाता है। मतलब कि यहां पर दूसरे धर्म के विरोध में बातें की जाती हैं, दूसरे धर्म के खिलाफ लोगों को भड़काया जाता है, लोग दूसरे धर्म को देखना भी पसंद नहीं करते हैं, उसके साथ फाइट करने के लिए तैयार होते हैं, लोगों को जान से मारने के लिए तैयार होते हैं, तो अलग-अलग धर्मों में कंफ्लिक्ट होने लगता है। तब यहां पर प्रॉब्लम आता है, तब बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम होने लगता है। और यही चीज कि one religion is pitted, pitted against another, मतलब कि लोग धर्म के आधार पर फाइट करने लगते हैं, एक दूसरे के अगेंस्ट हो जाते हैं। आगे कहता है कि this happens when belief of one religion are presented as superior to those of other religion, when the demands of one religious group are formed in opposition to another, and when state power is used to establish domination of one religious group over the rest. क्या यहां पर प्रॉब्लम बता रहा है? बता रहा है कि यह कब होगा? यह तब होगा जब एक धर्म को दूसरे धर्म से ज्यादा बेहतर, ज्यादा अच्छा बताया जाए, साथ में एक धर्म का जो डिमांड है वो दूसरे धर्म के अगेंस्ट में होना हो कि भाई उसको वो नहीं मिलेगा हमको मिलेगा, इस प्रकार की चीजें हो। और साथ में जब सरकार की ताकत को यूज किया जाए ताकि दूसरे धर्मों को दबाया जा सके, एक धर्म को ताकतवर बनाया जा सके, ठीक है। This manner of using religion in politics is communal politics. इस प्रकार से जब politics की जाती है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? कम्युनल politics कहते हैं, ठीक है।
आगे यहाँ पर कहता है कि communal politics is based on the idea that religion is the principal basis of social community. अब यहाँ पर कम्युनल politics क्यों होती है? कम्युनल politics तब होती है जब यहाँ पर जो लोग हैं वो ये विश्वास करने लगते हैं, जो इसको सपोर्ट करते हैं वो ये विश्वास करने लगते हैं कि जो Religion है, Religion ही एकमात्र जरिया है सोशल कम्युनिटी का। मतलब कि हमारा जो society होगा उसमें हम एक ही धर्म के लोग होंगे तभी हम लोग एक साथ रह सकते हैं, दूसरे धर्म का आदमी हमारे साथ नहीं रह सकता है। इस प्रकार की जब बात आएगी तब हम यहाँ पर कम्युनल politics शुरू होती है या फिर वहाँ पर होने लगती है। समझ गए? आगे यहाँ पर क्या कहता है? आगे कहता है कि communalism involves thinking along the following lines. The followers of a particular religion must belong to one community. मतलब कम्युनल politics जब होती है तब इस प्रकार के विचार सामने आते हैं, इस प्रकार से लोग सोचना शुरू करते हैं या फिर इस प्रकार से लोगों को चाहा जाता है कि सोचे। मतलब कोई लीडर है जो कि कम्युनल politics कर रहा है, वो क्या चाहेगा कि इस प्रकार से लोग सोचे। क्या सोचे भाई? सबसे पहला चीज, the followers of a particular religion must belong to one community. मतलब कि एक धर्म को मानने वाले सभी लोग जो हैं वो एक ग्रुप बनाकर रहेंगे, एक, एक ग्रुप में रहेंगे, ठीक है। Their fundamental interest are the same. सभी लोग जो है उनके जो फंडामेंटल इंटरेस्ट है वो क्या है, सेम है। मतलब हमको भी रोटी चाहिए तो तुमको भी रोटी चाहिए, मतलब एक धर्म के सभी लोगों को सेम चीज, सेम चीज डिमांड है, सेम चीज चाहिए, किसी का अलग विचार नहीं हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर आगे बढ़े तो आगे कहता है कि any difference that they may have is irrelevant और ट्रिवियल फॉर कम्युनिटी लाइफ। मतलब यहाँ पर क्या है, मतलब यहाँ पर यह है कि अगर एक धर्म के लोग जो कि एक ग्रुप बनाकर रह रहे हैं, उनके बीच में अगर कोई कंफ्लिक्ट है, कोई उनके बीच में डिफरेंस है, कोई उनके बीच में किसी भी प्रकार का मनमुटाव, कोई भी डिमांड भी अलग है, तो वो क्या है, वो इररिलेवेंट है और ट्रिवियल है, और उसको इग्नोर करके सभी को साथ रहना होगा धर्म के आधार पर। समझ गए? आगे कहता है कि it also follows that people who follow different religion can not belong to same social community. यहाँ पर कम्युनल थिंकिंग यह भी होती है कि अगर दो लोग अगर अलग-अलग धर्म को मानते हैं तो वो एक ग्रुप साथ नहीं रह सकते, एक ग्रुप बनाकर नहीं रह सकते, उनके डिमांड सेम नहीं हो सकते, दोनों अलग-अलग ग्रुप में रहेंगे, दोनों का society क्या होगा, अलग-अलग होगा। इसके बाद यहाँ पर आगे कहता है कि if the followers of different religion have some commonalities, these are superficial and immaterial, their interest are bound to be different and involve a conflict. मतलब क्या? मतलब दो लोग अलग-अलग धर्मों को मानने वाले दो लोगों का अगर डिमांड सेम है, उनकी जरूरतें सेम है, तो वो एक ग्रुप बनाकर नहीं हो सकते। जैसे कि उदाहरण के लिए दो मजदूर हैं, एक भाई हिंदू है, एक मुस्लिम है, तो उनका एक मजदूर वाला ग्रुप नहीं होना चाहिए, दोनों अपने धर्म के आधार पर क्या रहेंगे, अपने अपने ग्रुप में रहेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर यही चीज है कि ये अगर दो लोग अलग-अलग धर्म को मानते हैं तो उनका ग्रुप क्या होगा, मतलब उनका समूह या फिर उनका society क्या होगा, सुपरफिशियल होगा या फिर इमेटेरियल, मतलब साथ नहीं आएँगे। society का पूरा स्ट्रक्चर किस आधार पर होगा, Religion के आधार पर होगा। कहता है कि in its extreme form communalism leads to the belief that people belonging to different religion can not live as equal citizens within one nation. जब कम्युनलिज्म एकदम अपने चरम पर होगा, मतलब सबसे जो एक्सट्रीम फॉर्म है उसमें यह होता है कि जो लोग हैं वो ये मानने लगते हैं कि भाई दो धर्म एक साथ एक देश में बराबर सिटीजन्स बनकर नहीं रह सकते हैं, एक धर्म को मानने वाले रहेंगे, दूसरे धर्म को मानने वाले नहीं रहेंगे, या फिर रहेंगे भी तो वो एक प्रकार से सेकंड क्लास सिटीजन के रूप में रहेंगे। ठीक है, यहाँ पर यही चीज कहता है कि इधर one of them has to dominate the rest और they have to form different nation. या तो एक धर्म दूसरे धर्म को डोमिनेट करेगा या फिर दोनों अलग-अलग देश बना करके अलग-अलग हो जाएँगे। अब कहता है कि this belief is fundamentally flawed, people of one religion do not have the same interest and aspiration in every context. यही बात है भाई कि ये जो विचार है कि भाई society किस आधार पर बनेगी, धर्म के आधार पर, ये फंडामेंटली फ्लॉड है। क्यों फ्लॉड है भाई, क्यों गलत है? गलत इसलिए है क्योंकि दो लोग वो किसी भी धर्म के हों, उनके डिमांड, उनकी जरूरतें सेम हो सकती हैं। अब जैसे मजदूर मान लेते हैं, मजदूर मान लेते हैं या दुकानदार मान लेते हैं या फिर कोई बिजनेसमैन है मान लेते हैं। अब दो मजदूर अगर उनको देखें तो दोनों मजदूरों की जरूरतें सेम होंगी, चाहे दोनों किसी भी धर्म को मानते हो। दो दुकानदार, उनकी जरूरतें सेम होंगी, डिमांड सेम होगा, उनकी, उनका लाइफ स्टाइल सेम होगा, सब चीज सेम होगा, तो वो धर्म के ऊपर डिपेंड नहीं करता है। इसी प्रकार से दो बिजनेसमैन हैं, अगर वो दो अलग-अलग धर्म को मानते हैं, सेम धर्म को मानते हैं, कुछ भी मानते हैं, तो उनका डिमांड क्या होगा, सेम होगा, अलग-अलग तो होगा नहीं। तो यही बात है कि भाई ये जो विचार है कि भाई धर्म के आधार पर society बनेगी, दो धर्म के लोग एक साथ नहीं रह सकते हैं, दो धर्म के लोगों को एक साथ नहीं रहना चाहिए, ये फ्लॉड विचार है, ये गलत विचार है। क्यों गलत है? क्योंकि दो लोग अगर, दो या मतलब हजारों लोग अगर अलग-अलग धर्म को मानते हैं, फिर भी उनके विचार, उनकी जरूरतें, उनका लाइफ स्टाइल सेम हो सकता है। समझ गए? तो यहाँ पर आगे कहता है कि everyone has several other roles, position and identities. There are many voices in the inside every community. All these voices have a right to be heard. Therefore, any attempt to bring all followers of one religion together in context, uh, in context other than religion is bound to suppress many voices within that community. यहाँ पर यही बात कहता है कि देखो भाई, कि लोग जो हैं उनके अलग-अलग विचार होंगे, उनका जीने का तरीका अलग होगा और साथ में उनकी जरूरतें अलग-अलग होंगी। अगर हम ऐसा करें कि भाई सभी लोगों को धर्म के आधार पर जोड़ दें, तो एक धर्म में कोई आदमी बिजनेसमैन होगा, अमीर होगा, कोई गरीब होगा, एक कोई फैक्ट्री का मालिक होगा, कोई फैक्ट्री में मजदूर होगा। तो अगर हम बोले कि नहीं नहीं सिर्फ धर्म के आधार पर आपका क्या बनेगा, ग्रुप बनेगा, धर्म के अलावा किसी चीज की आप बात नहीं करेंगे, तो वहाँ पर जो मजदूर है जो काम कर रहा है वो उसको बिजनेसमैन जो है या फिर इंडस्ट्री का मालिक जो है अगर वेतन कम दे रहा है तो वो तो प्रोटेस्ट नहीं करने पाएगा अपने मजदूर होने के नाम पर। लेकिन अगर वहीं देखें मजदूर हैं वो अलग-अलग धर्म को मानते हैं, बिजनेसमैन भी कई सारे किसी भी धर्म को मान सकते हैं। अगर बिजनेसमैन इंडस्ट्रियलिस्ट जो है वो वेतन अच्छा नहीं देगा तो सभी मजदूर चाहे वो किसी भी धर्म को मानते हो मिलकर प्रोटेस्ट करेंगे। तो यहां पर आपको दिख रहा है अंतर कि अगर धर्म के आधार पर सिर्फ society बने तो वहां पर कई सारी बातें हैं, जरूरतें हैं जो कि लोग उठा नहीं पाएंगे। जबकि रियलिटी में क्या होता है, रियलिटी में होता है कि जो लोग होते हैं चाहे वो किसी भी धर्म के हों, उनकी जरूरतें सेम हो सकती है अगर वो सेम इकोनॉमिक स्टेटस में है, सेम इकोनॉमिक क्लास में है तो। समझ गए। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या कहता है, आगे कहता है communalism can take various forms in politics. ये इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। क्वेश्चन क्या पूछा गया, सिंपल क्वेश्चन यही चीज है कि भाई what form does communalism take in politics, define communalism, explain any three, three forms of communalism in Indian politics. वही डिफाइन जो डेफिनेशन ऊपर मैंने बताया था वही वाला होगा, और थ्री फॉर्म्स तो यहां से आप लिख सकते हैं। अब सबसे पहला फॉर्म जो है कम्युनल politics का क्या है, the most common expression of communalism in is in everyday belief. These routinely involve religious prejudices, stereotype of religious communities and belief in the superiority of one religion over other religion. मतलब ये सबसे कॉमन चीज है कम्युनलिज्म का, एकदम कॉमन चीज ये है कि हम लोग जब डेली लाइफ जीते हैं तो डेली लाइफ जीने के दौरान हम क्या करते हैं, कई सारे प्रिजुडिस पाल के रखते हैं। अरे वो धर्म वाले लोग जो है ना वो वैसे होते हैं, वो धर्म वाले वैसे होते हैं, हमारा धर्म सबसे बढ़िया है, उस धर्म वाले लोगों के साथ बात नहीं करना है, इस प्रकार के विचार हम लोग लेके चलते हैं। और ये क्या है, सबसे कॉमन फॉर्म है कम्युनलिज्म का, ठीक है। अब यहां पर वही चीज है कि हमारा धर्म सबसे बढ़िया है, हम लोग सबसे बढ़िया है, बाकी सब लोगों को कुछ नहीं आता है, बाकी सब लोगों का Religion बेकार Religion है, उसके साथ मिलना नहीं है, उसके साथ बात नहीं करना है, इस प्रकार के विचार, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है, this is so common That we often fail to notice it even when we believe in it. ये इतनी कॉमन चीज है कि हम इसको नोटिस भी नहीं करने पाते हैं, जबकि हम खुद इसमें विश्वास रखते हैं। हो सकता है कि आपके मन में भी, मेरे मन में भी ये विचार हो और हमको लगता हो कि यार सही तो सोच रहे हैं, क्या गड़बड़ है इसमें, ये विचार हम लोग लेकर के चलते हैं, ठीक है। आगे देखें तो आगे कहता है कि a communal mind often leads to a quest for political dominance of one's own religion, religious communities. मतलब जो कम्युनल माइंड होगा, मतलब जो लोग कम्युनलिज्म में विश्वास रखते हैं उनके मन में यह विचार होगा कि हम अपने Religion का एक प्रकार से सत्ता स्थापित कर लें, हमारे Religion के लोग क्या हो, सत्ता में बैठ जाएं, हमारे पास पावर हो, ताकत हो, सबको हम कंट्रोल करें। For those belonging to majority community this take the form of majoritarian dominance. मतलब अगर ये मेजोरिटी कम्युनिटी के लोगों के मन में ये विचार आता है तो वो पूरे देश पर सभी लोगों पर कब्जा करने की कोशिश करेंगे, और यही विचार अगर माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों के मन में आता है तो वो कोशिश करेंगे कि हम क्या करें, एक सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट बना लें, मतलब कि एक अलग देश बना लें। जैसे आपने कहा देखा, श्रीलंका के उदाहरण में देखा, श्रीलंका में वही चीज है, एक प्रकार से कम्युनल माइंड था लोगों के मन में, जो सिंह मतलब वहाँ Religion के आधार पर उतना ज्यादा नहीं था, भाषा के आधार पर था, Religion भी वहाँ पर था, ठीक है। तो सिंहली भाषा के लोगों ने क्या किया, उन्होंने किया पूरे देश पर अपना स्था-, सत्ता स्थापित कर लिया कि हम सिर्फ हमारी भाषा बोलना है, सिर्फ हमारे धर्म को फॉलो करना है और कुछ नहीं करना है। वहीं जब तमिल लोगों ने अपनी डिमांड रखी, उनकी बात नहीं मानी गई, वो भी इसी रास्ते को पकड़ लिए, कम्युनल रास्ते को, तो उन्होंने बोला कि भाई क्या करो, हमको अलग देश दे दो, हम अलग देश बनाएँगे, तमिल इलम बनाएँगे। तो यहाँ पर यही बात कहता है कि जब यहाँ पर आपको कम्युनल माइंड में आपको इस प्रकार से विचार आता है, कम्युनल विचार आता है लोगों के मन में, तो मेजोरिटी कम्युनिटी क्या करता है, पॉलिटिकल डोमिनेशन की बात करता है, और वहीं हम जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है वो सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट बनाने की बात करता है। इसके बाद आगे यहाँ पर क्या कहता है, आगे कहता है कि political mobilisation on religious line in another frequent form of communalism. Communalism का एक और फॉर्म यह है कि यहाँ पर पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन किया जाता है Religion के आधार पर, मतलब धर्म के आधार पर वोट मांगे जाते हैं, धर्म के आधार पर सरकारें बनाई जाती हैं, धर्म की बात की जाती है politics में। This involves use of sacred symbol, religious leader, emotional appeal and plain fear in order to bring the followers of one religion together in the political arena. मतलब क्या, यहाँ पर यह चीज है कि धर्म की बातें यूज करके politics की जाती है कि मतलब कोई रिलीजियस लीडर होगा जो कि बोलेगा कि इस पार्टी को वोट दे दो, यहाँ पर सिंबल्स, धार्मिक सिंबल का यूज किया जाएगा, तरह-तरह की चीजें की जाएँगी ताकि क्या किया जा सके, ताकि एक प्रकार से धर्म का यूज करके politics में स-, वोट वगैरह मांगा जा सके। आगे कहता है कि in electoral politics this often involves a special appeal to the interest और emotion of voter of one religion in preference to other. मतलब जब politics होता है तो क्या किया जाता है, एक धर्म को फोकस करके, टारगेट करके उनके वोट को जीतने की कोशिश की जाती है कि भाई तुमको ये देंगे, दूसरे धर्म वाले को नहीं देंगे, इस प्रकार की बातें यहाँ पर की जाती है।
आगे यहां पर कहता है कि sometime communalism take its most ugly form of communal violence, riots and massacre. India and Pakistan suffered some of the worst, worst communal riots at the time of the partition. सबसे वर्स्ट स्थिति क्या होती है कम्युनलिज्म की, कि भाई धर्म के आधार पर क्या होते हैं, दंगे होते हैं, फाइट्स होते हैं, और उसमें बहुत बड़ी संख्या में लोगों का मैसेकर तक कर दिया जाता है। और ये चीज इंडिया में बहुत ज्यादा देखने को मिली है, खास करके जब इंडिया आजाद हो रहा था उस समय लाखों की संख्या में लोगों की हत्याएं हुई थी धर्म के आधार पर ही, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने इसी से जुड़ा हुआ टॉपिक है सेकुलर स्टेट। इंडिया क्या है, सेकुलर स्टेट है, इसीलिए हम सेकुलर स्टेट को समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर हमारे सामने क्या है, अब आगे कहता है कि communalism was and continues to be one of the major challenges to democracy in our country. Communalism क्या है, हमारे देश के लिए हमेशा से एक मेजर चैलेंज रहा है और आज भी एक मेजर चैलेंज है, ठीक है। कहता है कि the makers of our constitution were aware of this challenge, that is why they chose the model of a secular state. हमारे देश के जो संविधान बनाने वाले लोग थे उनको इस चैलेंज के बारे में पता था, इस वजह से उन्होंने तय किया कि हमारा देश क्या होगा, एक सेकुलर स्टेट होगा, हमारे देश में किसी भी धर्म को प्रेफरेंस नहीं दिया जाएगा। अब ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। अब यहां पर इसको कई तरीके से पूछा गया, जैसे एक सिंपल आपका क्वेश्चन हो सकता है, India is a secular country, justify the statement, तो इसका पॉइंट्स मैं आगे मैं बताऊंगा। अब यहां पर क्वेश्चन है 2017 में 5 मार्क्स में आया है, why did framers of constitution chose the ideals of secularism for India, how is this choice reflected in the constitutional provisions, explain. तो यहां पर आप सिंपल पॉइंट एक्सप्लेन कर सकते हैं कि देखो भाई, जब हमारा देश आजाद हो रहा था या फिर उसके पहले भी धार्मिक दंगे बहुत ज्यादा हुए थे, धर्म के आधार पर राइट्स, मैसेकर, वायलेंस बहुत ज्यादा हुआ था। तो हमारे देश के जो पॉलिटिशियंस थे जो कि कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे, वो इस प्रकार के कंफ्लिक्ट को नहीं चाहते थे कि आगे भी हो। साथ में हमारा देश जब आजाद हो रहा था उस समय हमारे देश का पार्टीशन भी हुआ था, धर्म के आधार पर ही पार्टीशन हुआ था। तो वो प्रॉब्लम फिर से ना आ जाए कि हमारे देश में धर्म के आधार पर लोग लड़-, लड़ने लगे, अलग देश बनाने की बात करने लगे, कंफ्लिक्ट होने लगे। इन सभी स्थितियों से बचने के लिए जो कॉन्स्टिट्यूशन के मेकर्स थे उन्होंने तय किया कि हमारा देश क्या होगा, एक सेकुलर स्टेट होगा, जहां पर जहां पर सभी धर्मों को बराबर तवज्जो दी जाएगी, किसी के साथ धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा, ताकि इस प्रकार के प्रॉब्लम से बचा जा सके। अब यहां पर आगे कहता है कि this choice was reflected in several constitution provisions that we studied last year. हमारे देश में कई सारे प्रावधान ऐसे किए गए हैं जहां पर हमें यह दिखता है कि हाँ भाई सच में हमारा देश क्या है, एक सेकुलर स्टेट है। वही पॉ-, यही पॉइंट जो है आप क्वेश्चन में आंसर में ऐड कर देंगे, ठीक है। पहला पॉइंट क्या है, there is no official religion for Indian state. भारतीय सरकार का कोई भी ऑफिशियल Religion नहीं है। हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन में किसी भी Religion को मान्यता नहीं दी गई है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन किसी भी Religion को फॉलो नहीं करता है, सभी धर्मों को बराबर वैल्यू, बराबर तवज्जो दिया जाता है।
Unlike the status of Buddhism in Sri Lanka and that of Islam in Pakistan and that of Christianity in England, our constitution does not give a special status to any religion. मतलब क्या है? मतलब कि भाई देखो, इन देशों में जैसे इंग्लैंड में क्रिश्चियनिटी सरकार क्रिश्चियन धर्म को मानती है, पाकिस्तान में सरकार इस्लाम को मानती है, साथ में श्रीलंका में सरकार बुद्धिज्म को मानती है। हमारे देश में सरकार का कोई धर्म नहीं है, सभी धर्म क्या है, सरकार के लिए बराबर है। दूसरा पॉइंट क्या है, the constitution provides to all individual and communities freedom to profess, practice and propagate any religion और नॉट टू फॉलो एनी। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन देश के सभी नागरिकों को यह अधिकार देता है कि देश के सभी नागरिक किसी धर्म को फॉलो कर सकते हैं, किसी धर्म का प्रचार कर सकते हैं, किसी धर्म को किसी भी तरीके से फॉलो कर सकते हैं। मतलब कि भाई कोई आपको ये नहीं बोल सकता है कि तुम ये चीज ऐसे क्यों कर रहे हो, वैसे क्यों कर रहे हो। मतलब तुम अगर क्रिश्चियन हो तो तुम कैथोलिक भी हो सकते हो, प्रोटेस्टेंट भी हो सकते हो, मुस्लिम हो तो तुम सुन्नी भी हो सकते हो, सिया भी हो सकते हो, साथ में हिंदू हो तुम शिव भगवान का भी पूजा कर सकते हो, विष्णु भगवान का भी पूजा कर सकते हो। तुमको जैसे जो धर्म को फॉलो करना है वो तुम्हारी मर्जी है, नहीं करना है मत करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सरकार तुमको कुछ नहीं बोलेगी, तुमको कॉन्स्टिट्यूशन भी कुछ नहीं बोलेगा, तुमको कोई सजा नहीं होगा, कोई मतलब नहीं है, समझ गए। आगे यहाँ पर कहता है कि the constitution prohibits discrimination on the grounds of religion. आप Religion के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते हैं, और यह सिर्फ सरकार की बात नहीं हो रही है, आप भी नहीं कर सकते हैं। आप अगर किसी भी आधार पर, मतलब Religion के आधार पर भेदभाव करने की कोशिश करते हैं तो आपको सजा भी हो सकता है, ठीक है। आगे कहता है कि at the same time the constitution allows the state to intervene in the matter of religion in order to ensure equality within religious communities. For for example it bans untouchability. मतलब यही बात है कि देखो आपको आजादी मिली, आपको जो करना है करो, लेकिन एक लिमिट तक। आप जैसे ही किसी का इक्वालिटी छीनते हो, किसी के साथ भेदभाव करते हो धर्म के आधार पर, आपके सारे अधिकार खत्म। सरकार आपके साथ क्या करेगी, इंटरवीन कर जाएगी। कोई भी धर्म में ऐसी कुछ प्रथाएँ हैं जो कि किसी के साथ भेदभाव करती हैं, तो सरकार उसमें इंटरवीन कर सकती है, सरकार उसको खत्म कर सकती है, सरकार उसको हटा सकती है। सरकार के पास यह भी पावर दिया गया है। तो ये चारों पॉइंट्स है जो कि आप एक प्रकार से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि भाई हमारा देश सेकुलर स्टेट कैसे है, उसमें क्या प्रोविजन है कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। अब यहाँ पर आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने क्या है, आगे कहता है कि understood in this sense secularism is not just an ideology of some parties और person, this idea constitute one of the foundation of our country. अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कि एक्सप्लेन या फिर जस्टिफाई दिस स्टेटमेंट कि भाई जो, जो सेकुलरिज्म है वो सिर्फ और सिर्फ किसी भी पार्टी का या फिर किसी भी व्यक्ति का आइडियोलॉजी नहीं है, बल्कि हमारे पूरे देश का, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का फाउंडेशन आइडियोलॉजी है। ये कैसे है? तो आप यहाँ पर ऊपर जो पॉइंट्स दिए गए उन्हीं को एक्सप्लेन कर सकते हैं, अच्छे से लिख सकते हैं।
आगे कहता है कि communalism should not have should not be seen as a threat to some people in India. It threatens the very idea of India. That is why communalism needs to be combated. A secular constitution like ours is necessary but not sufficient to combat communalism. कहता है कि देखो भाई, बात यह है कि यहां पर हमारे देश का फाउंडेशन क्या है, सेकुलरिज्म है। सेकुलरिज्म जो है वो एक प्रकार से हमारे देश के लिए जरूरी है ताकि वो एक प्रकार से देश हमारा शांति से प्रोग्रेस कर सके, लोग अच्छे से रह सके, शांति से अपना जीवन जी सके, ठीक है। अब यहां पर बात यह है कि जो कम्युनलिज्म है वो सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं है कि कुछ लोगों के लिए खतरा, माइनॉरिटीज के लिए प्रॉब्लम है या फिर कुछ लोगों के प्रॉब्लम है, नहीं, वो रियलिटी में पूरे इंडिया के लिए खतरा है। इंडिया जो पूरा सिस्टम है, पूरा देश है, उसके लिए खतरा है, समझ गए। अब इसलिए यहां पर हमारे लिए जरूरी हो जाता है कि हम कम्युनलिज्म का क्या करें, एक प्रकार से कॉम्बेट करें। अगर कहीं पर कम्युनलिज्म है तो उसको हमें क्या करना चाहिए, अपोज करना चाहिए या फिर उसको एक प्रकार से खत्म करना चाहिए। अब यहां पर यही पॉइंट एक्सप्लेन किया गया कि देखो भाई, जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें हमने सेकुलरिज्म को इंक्लूड किया है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ऐसा लिख देने से हमारे देश से कम्युनलिज्म नहीं खत्म होगा। हमको उसको रियलिटी में क्या करना पड़ेगा, फाइट करना पड़ेगा या फिर कॉम्बेट करना पड़ेगा। जैसे कि यहां पर जो हमारे देश में कम्युनल प्रेजुडिस है या फिर प्रोपेगेंडा है उसको काउंटर करना होगा एवरीडे लाइफ में, या फिर Religion बेस्ड मोबिलाइजेशन है उसको भी काउंटर करना होगा, politics में वैसा होने से रोकना होगा ताकि हम क्या कर सके, हमारे जो सेकुलरिज्म के प्रिंसिपल है उसको प्रोटेक्ट कर सके या फिर अच्छी तरीके से लागू कर सके। तो यहां पर हमने Religion की बात कर ली। अब हमारे सामने है अगला टॉपिक। अगला टॉपिक क्या है, Caste एंड politics. मतलब कि यहां पर politics में caste और caste में politics हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं। तो यहां पर अभी तक हमने दो प्रकार के social division की बात कर ली। पहला तो हमने बात कर लिया gender का और दूसरा हमने Religion का बात कर लिया। अब यहां पर जो हमने पहला बात किया था gender के बारे में, जब gender को हम लोग politics में एक्सप्रेस करते हैं तो उसका रिजल्ट हमें एक प्रकार से पॉजिटिव मिलता है, और वहीं जब हम Religion को politics में एक्सप्रेस करते हैं तो उसका रिजल्ट हमें मिलता है क्या, निगेटिव मिलता है, मतलब जनरली निगेटिव मिलता है, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग फाइनल टॉपिक की बात करें तो फाइनल हम लोग क्या बात करने वाले हैं, caste की बात करने वाले हैं। जब हम लोग caste को politics में एक्सप्रेस करते हैं तो इसका रिजल्ट कई बार पॉजिटिव भी हो सकता है और कई बार हमें निगेटिव भी मिल सकता है, मतलब दोनों साइड से है। Caste को जब politics में एक्सप्रेस किया जाता है उसका निगेटिव और पॉजिटिव रिजल्ट दोनों होता है, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है ये जरा सा समझते हैं, पढ़ते हैं। तो यहां पर सब टॉपिक क्या है, caste इनइक्वालिटीज। तो भाई caste क्या है ये आपको पता होगा कि भाई हमारे समाज में caste जो है इंडिया में स्पेशल है, दुनिया के और देशों में caste सिस्टम वगैरह नहीं है। Caste में क्या होता है कि एक खास ग्रुप ऑफ पीपल खास काम को करते हैं, ठीक है, ये सिंपल सी बात है। शॉर्ट में अगर हम लोग एक्सप्लेनेशन समझे तो, तो यहां क्या कहता है, कहता है कि unlike gender and religion, caste division is special to India. All societies have some kind of social inequality and some form, form of division of labour.
भाई देखो, दुनिया के हर देश में आपको क्या है, डिवीजन ऑफ लेबर है, सोशल इनइक्वालिटी है। जैसे अमेरिका में भी अमीर गरीब है, यूएसए मतलब, अ, यूरोप में भी अमीर गरीब है, अफ्रीका में भी है, इंडिया में भी हर जगह पर है। साथ में हर जगह पर सोशल डिवीजन ऑफ लेबर है, मतलब कि यहाँ पर जो पिताजी हैं वो अपने बेटे को काम सिखाते हैं, वो अपने बेटे को काम सिखाते हैं। तो caste सिस्टम भी एक प्रकार से इसी प्रकार का है कि भाई एक परिवार जो है वो जनरेशन से एक ही काम को करते आ रहा है। लेकिन फर्क क्या है? फर्क यह है कि ज्यादातर जो सोसाइटीज हैं दुनिया की, वहाँ पर जो ऑक्यूपेशन है वो चॉइस से पास किया जाता है। मतलब कि भाई मुझे आता है कि भाई मैं क्या करूँ, लकड़ी के आ, कुछ आ, बेंच टेबल बनाना आता है मुझे, तो मैं अपने बेटे को मैंने वो काम सिखा दिया, वो वो काम करने लगा, पैसे कमाता है, खुश है, अच्छी बात है। लेकिन ये चीज जो है और देशों में है। इंडिया में क्या है? इंडिया में caste सिस्टम में ये चीज है कि अगर मैं कारपेंटर का काम करता हूँ तो मेरा बेटा सिर्फ और सिर्फ कारपेंटर का काम करेगा और दोस्त कोई दूसरा काम नहीं कर सकता है। ये प्रॉब्लम है यहाँ पर हमारे देश के caste सिस्टम में कि भाई और देशों में जो ऑक्यूपेशन है वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन को पास किया जाता है, लेकिन caste सिस्टम इसी सिस्टम का एक एक्सट्रीम फॉर्म है। एक्सट्रीम फॉर्म कहने का मतलब क्या? मतलब कि यहाँ पर जो हेरिडिटरी ऑक्यूपेशन है वो रिचुअल द्वारा बाउंड है। मतलब कि आप अपनी मर्जी से अपना caste नहीं बदल सकते और साथ में कोई दूसरा काम अपनी मर्जी से आप नहीं कर सकते। समझ गए? कहता है कि members of the same caste group were supposed to form a social community that practised the same और similar occupation, married within the caste caste group and did not eat with members of other caste groups. मतलब यहाँ पर सिर्फ यही बात नहीं रुकती है caste सिस्टम की कि आप जो है स्पेसिफिक काम को करेंगे, एक जनरल जनरेशनल काम को करेंगे कि आपके पिताजी ये काम करते थे तो आप भी करेंगे, नहीं, वही सिर्फ बात नहीं है, बात और भी है। क्या बात है भाई? बात यह है कि आपका अपना सोशल ग्रुप होगा, मतलब कि आपका caste के आधार पर सोशल ग्रुप होगा। सोशल ग्रुप होने का मतलब क्या है? मतलब कि आपकी शादी अगर होगी, आपके बच्चों की शादी होगी तो अपने ही caste में होगी। मतलब कोई राजपूत है तो राजपूत से शादी करेगा, ब्राह्मण है तो ब्राह्मण से करेगा, कोई अगर नाई है तो नाई से करेगा। मतलब सेम caste में शादी होगी, दूसरे के साथ शादी का रिश्ता नहीं होगा। साथ में अलग-अलग caste के लोग एक साथ बैठकर खाना नहीं खाएँगे, एक caste के लोग एक साथ बैठकर खाना खाएँगे। समझ गए? तो ये चीज यहाँ पर, मतलब ये जो चीज है खाना और शादी वाला, इसको रोटी और बेटी का नाता बोला जाता है कि भाई सेम caste में ही लोग रोटी मतलब साथ खाना और बेटी मतलब कि शादी का रिश्ता रखते हैं, दूसरे caste के साथ ये रिलेशन नहीं होता था। समझ गए? तो ये सिस्टम है caste सिस्टम का प्रॉब्लम क्यों है भाई? ये हेरिडिटरी मतलब पहले से चला आ रहा है भाई, ठीक है।
अब यहाँ पर आगे बढ़े तो आगे कहता है कि caste system was based on exclusion and of and discrimination against the outcast group. अब caste सिस्टम में एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह था कि भाई प्रॉब्लम यह था कि हमारे समाज में आउटकास्ट ग्रुप भी थे, मतलब कि इस पूरे caste सिस्टम से उनको बाहर रखा गया था, जिनको अछूत कहा गया था, अनटचेबल कहा जाता था, समझ गए। अब यहाँ पर देखें तो they were subjected to the inhuman practice of untouchability about which you have studied in class ninth. मतलब जो ये आउटकास्ट ग्रुप थे, ये मतलब पूरे समाज के सारे सिस्टम से बाहर थे, ये छूने लायक भी इनको नहीं माना जाता था। इस प्रकार की स्थिति यहाँ पर थी caste सिस्टम में। आगे कहता है कि that is why political leaders and social reformers like Jyotiba Phule, Gandhi ji, B R Ambedkar and Periyar Ramaswamy Naicker advocated and worked to establish a society in which caste inequalities are absent. तो ये कुछ लीडर्स के नाम हैं जिन्होंने caste इनइक्वालिटीज को खत्म करने के लिए बहुत बड़े स्तर पर आंदोलन चलाया, बहुत बड़े स्तर पर समाज को जागरूक करने का काम किया। उसमें से कुछ खास लीडर्स के नाम यहां पर लिखे गए हैं, जैसे Jyotiba Phule, Mahatma Gandhi, doctor B R Ambedkar, Periyar Ramaswamy Naicker, ये कुछ पॉपुलर लीडर्स हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने बहुत बड़े स्तर पर society में caste इनइक्वालिटीज को खत्म करने के लिए बहुत बड़े स्तर पर आंदोलन चलाया था। ठीक है, अब यहाँ पर आपको क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन क्या आएगा? क्वेश्चन आएगा कि भाई caste इनइक्वालिटीज क्यों खत्म हो रही है या फिर क्यों खत्म हुई है, कम हुई है हमारे society में। तो उसमें पहला आप क्या लिखिएगा, पहला पॉइंट है हमारे, uh, due to efforts of political leaders like B R Ambedkar, Periyar Ramaswamy Naicker, Mahatma Gandhi, Jyotiba Phule. ठीक है, पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट में क्या आ जाएगा, due to changes in socio economic condition. ठीक, मतलब क्या? मतलब जैसे कि हमारे समाज में बहुत ज्यादा इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है, बहुत ज्यादा अर्बनाइजेशन हो रहा है, लिटरेसी ग्रो कर रहा है, एजुकेशन बढ़ रहा है, ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी बढ़ रही है, और साथ में यहाँ पर हमारे गांवों में लैंडलॉर्ड्स का पावर कम हो रहा है, और साथ में इन चीजों को मिलाकर हमें रिजल्ट क्या मिलता है, caste सिस्टम क्या हो रहा है, धीरे-धीरे कमजोर हो रहा है। अब यहाँ पर कुछ शब्द हैं, जैसे अर्बनाइजेशन शब्द है, इसका मतलब क्या? मतलब कि भाई लोग गांवों से निकलकर शहरों की ओर जा रहे हैं और शहर जो है वो बड़े हो रहे हैं। साथ में ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी का मतलब क्या? ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी का मतलब कि भाई देखो कोई आदमी जो है अपने caste का जो टास्क है, वर्क है, उसको छोड़कर कोई दूसरा वर्क कर रहा है। जैसे अगर कोई नाई है तो वो नाई का काम छोड़ करके वो बढ़ई का काम करने लगा, या फिर कहीं आर्मी में नौकरी करने लगा, या फिर सरकारी नौकरी करने लगा। मतलब अपना जो एक caste सिस्टम में उसका प्री डिफाइंड जॉब है उससे निकल कर वो कोई दूसरा जॉब कर रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि now most of the now most of the times in urban area is does not matter who is walking along the next to us on a street और eating at the next table in a restaurant. मतलब कहता है कि आज के समय में अगर आप शहरों में देखें तो शहरों में ज्यादातर आप ये ध्यान भी नहीं देंगे कि आपके अगल-बगल कौन लोग हैं और वो किस कास्ट के हैं, समझ गए। कहीं पर आप होटल में खा रहे हैं तो आपके बगल में कौन व्यक्ति बैठा है, किस कास्ट का है, आप ध्यान नहीं देते हैं। इसी प्रकार से आप अगर कहीं घूम रहे हैं तो आपके बगल में कौन व्यक्ति चल रहा है, ये आप ध्यान नहीं देते हैं किस कास्ट का है। लेकिन पहले ये बहुत बड़ी बात होती थी। पहले भाई जैसे अछूत लोग थे उनको बहुत सारे इलाकों में एंट्री पाबंदी थी, लोग साथ में बैठकर खाना नहीं खाते थे, बहुत तरीके की समस्याएँ होती थी। आज ये चीज धीरे-धीरे क्या हो रही है, कम हो रही है, ठीक है। आगे देखें तो आगे कहता है कि the constitution of India prohibit any caste based discrimination and laid the foundation of policies to reverse the injustice of the caste system. Constitution ने बहुत अच्छा काम किया, कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे प्रोविजंस ऐसे हैं जो कि कास्ट इनइक्वालिटीज को खत्म करने में मदद करते हैं। जैसे कि हमारा जो कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन है उसको बैन कर दिया गया है, अगर आप ऐसा करते हैं तो आप क्राइम कर रहे हैं। इसी प्रकार से आपको बहुत सारे सपोर्ट दिए गए हैं जो लोअर कास्ट के लोग हैं, दलित लोग हैं, उनको, ताकि उनका उत्थान किया जा सके, इक्वालिटी स्टैब्लिश की जा सके। अब यहाँ पर कहता है कि if a person who lived a century ago were to return to India, she would be greatly surprised at the changes that has come about in the country. मतलब कि जो चेंजेस आ चुके हैं हमारे देश में, उसको देखकर 100 साल पहले के लोग अगर आते यहाँ पर आज देखने हमारे देश को तो बहुत ही चकित रह जाते, ठीक है। आगे कहता है कि ये caste has not disappeared from contemporary India. यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई हमारे देश में आज भी कास्ट सिस्टम पूरी तरीके से खत्म नहीं हुई है, इसको जस्टिफाई करे या फिर इसको एक्सप्लेन करे। तो बात बिल्कुल सही है, बात बिल्कुल सही है। कैसे, इसके सपोर्ट में क्या स्टेटमेंट हो सकता है, पॉइंट हो सकते हैं। पहला कि आज के समय में भी शहरों में भी अगर हम लोग बात करें तो लोग अपने कास्ट के लोगों के साथ ही शादी करते हैं। इसके साथ ही अनटचेबिलिटी पूरी तरीके से खत्म नहीं हुई है। आज भी आपको कई इलाकों में देखने को मिल जाएगा कि अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस की जाती है। बहुत सारे इंस्टेंस तो आपको शहरों में भी मिल जाएँगे कि कई सारे लोग हैं जो क्या कर रहे हैं, अनटचेबिलिटी को प्रैक्टिस कर रहे हैं। इसके साथ ही आगे कहता है कि effect of centuries of advantages and disadvantages continue to be felt today. मतलब जो पुरानी व्यवस्था थी जहाँ पर कि कुछ लोगों को एडवांटेज था, कुछ लोग डिसएडवांटेज पर थे, कुछ लोगों को बेटर रिसोर्सेज मिलते थे, कुछ लोगों को कम रिसोर्सेज मिलते थे, उसका असर आज भी हमें देखने को मिलता है। कैसे? तो भाई आज भी अगर आप लोग देखें तो जिन लोगों के पास, जैसे जो अपर कास्ट के लोग थे उनके पास रिसोर्सेज थे, तो वो आज भी बहुत अच्छे सिचुएशन में जिंदगी अपना जी रहे हैं। वहीं जो लोअर कास्ट के लोग हैं जिनके पास आज के सैकड़ों साल पहले रिसोर्सेज नहीं थे, उनकी सिचुएशन अपर कास्ट के कंपैरिजन में आज भी काफी कमजोर है, काफी उनकी, अ, सिचुएशन काफी खराब है। जैसे कि आप अगर देखें तो इंडिया में जो अपर CASTE हैं वो आपको बहुत बड़े स्तर पर अर्बन, अर्बन मिडिल क्लास में मिल जाएंगे, लेकिन लोअर CASTE की फाइनेंशियल सिचुएशन भी खराब है, society में सिचुएशन तो खराब है ही, ठीक है। और आज आपको आज भी जो CASTE है वो इकोनॉमिक स्टेटस से जुड़ा हुआ मिल जाएगा। मतलब वही चीज कि भाई देखो जो अपर CASTE के लोग हैं वो फाइनेंशियली ज्यादा स्टेबल हैं और लोअर CASTE के लोग उतनी अच्छी स्थिति में नहीं है। आगे हमारे सामने क्या है, CASTE इन politics. मतलब यहां पर अब हमें पढ़ना है कि politics में CASTE क्या रोल अदा करता है, ठीक है, कैसे वो एक प्रकार से असर डालता है। कहता है कि as in the case of communalism, casteism is rooted in the belief that caste is the sole basis of social community. जिस प्रकार से हमने कम्युनलिज्म में देखा कि धर्म के आधार पर ही society बन सकती है, CASTE सिस्टम में भी यही चीज है कि CASTE के आधार पर ही society बन सकती है और कोई दूसरा, अ, तरीका नहीं हो सकता है। According to this way of thinking, people belonging to the same caste belong to a natural social community and have the same interest which they do not share with anyone from other caste. वही चीज है भाई कि इस सोच के अनुसार कि एक जात या फिर एक CASTE के जो लोग हैं उनकी जो जरूरतें होंगी, उनकी जो नीड होगी वो सेम होगी और एक CASTE के लोगों को एक साथ रहना चाहिए, एक ग्रुप बनाकर रहना चाहिए और उनका सेम इंटरेस्ट होगा और दूसरे CASTE के लोगों के साथ ये इंटरेस्ट शेयर नहीं होगा। मतलब कि एक ग्रुप के लोग क्या करेंगे, एक साथ रहेंगे, लेकिन उसमें कोई दूसरा ग्रुप का व्यक्ति, दूसरे CASTE का व्यक्ति शामिल नहीं हो सकता है। As we saw in the case of communalism, such a belief is not borne out by our experience. Caste is one aspect of our experience, but it, it is not the only relevant or the most important aspect. मतलब कि CASTE जो है वो एक हिस्सा है हमारा society का, लेकिन वो कंप्लीटली मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज नहीं है। अब यहां पर आपके सामने टॉपिक है caste can take various forms in politics. ये भी क्वेश्चन बन जाएगा भाई कि CASTE कौन-कौन सा फॉर्म लेता है politics में, ये चीजें हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे देखें तो यहां पर पहला पॉइंट क्या कहता है, when parties choose candidates in election, they keep in mind the caste composition of the electorate and nominate candidates from different castes so as to muster necessary support to win elections. कहता है कि भाई देखो, जब पॉलिटिकल पार्टीज अपने कैंडिडेट को चुनती हैं कि भाई ये आदमी हमारा कैंडिडेट होगा इस इलाके से, तो जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं वो उस इलाके के CASTE कॉम्बिनेशन को भी देखती हैं कि किस CASTE के कितने लोग हैं, किस CASTE के कितने लोग हैं, और उन सभी को कॉम्बिनेशन बना करके फिर कैंडिडेट चुना जाता है ताकि पॉलिटिकल पार्टीज क्या कर सके, चुनाव जीत सके। इसी प्रकार से जब चर-, कोई पार्टी चुनाव जीत जाती है और सरकार बनाने लगती है तो वहां पर हमेशा यह ध्यान रखा जाता है कि अलग-अलग CASTE को रिप्रेजेंटेशन दिया जा सके और ताकि वहां पर लोगों का रिप्रेजेंटेशन हो और सभी CASTE कॉम्बिनेशन को, सभी ग्रुप्स को, सभी ट्राइब्स को खुश रखा जा सके।
समझ गए? इसके बाद आगे बढ़े तो अगला पॉइंट कहता है कि political parties and candidates in election make appeal to caste sentiment to muster support. जो कैंडिडेट होते हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज होते हैं, वो caste के सेंटिमेंट को जगाती हैं, मतलब caste के आधार पर वोट मांगती हैं, caste के आधार पर लोगों का सपोर्ट मांगती हैं। Some political parties are known for known to favour some caste and are seen as their representative. बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज तो ऐसी हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ किसी खास caste की बात करती हैं, उनका रिप्रेजेंटेशन करती हैं, समाज के सभी लोगों को रिप्रेजेंट वो नहीं करती हैं। आगे यहां पर है कि universal adult franchise and principle of one person one vote, one person one vote compelled political leader to gear up to the task of mobilizing and securing, securing political support. It also brought new concepts to among the people of caste that were, uh, hitherto treated as inferior and low. देखो भाई, हमारे देश में क्या आ गया है, यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज आ गया है। मतलब कि भाई देखो, सभी लोग एक खास एज के बाद वोट डाल सकते हैं। 18 साल की उम्र के बाद हर caste के लोग, हर ग्रुप के लोग, हर gender, हर Religion के लोग वोट डाल सकते हैं। तो यहां पर आज के समय में चुनाव को जीतने के लिए हर ग्रुप, हर लोगों का सपोर्ट होना जरूरी है। आप किसी को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। इसलिए यहां पर जो लोग हैं जो कि पॉलिटिकल पार्टी चला रहे हैं, वो हर ग्रुप को सपोर्ट पाने के लिए कोशिश कर रहे हैं कि हर ग्रुप हमें सपोर्ट दे दे, वोट दे दे, उसके लिए कोशिश कर रहे हैं। अब यहां पर आगे हमारे सामने एक चीज कहता है, the focus on caste in politics can sometime give an impression that elections are all about caste and nothing else. That is far from true. अब ये भी क्वेश्चन बनेगा, जस्टिफाई दिस स्टेटमेंट या फिर एक्सप्लेन दिस स्टेटमेंट, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या इसमें पॉइंट लिखिएगा, यहां पर ये सारे पॉइंट दिए गए हैं। पहला पॉइंट है, no parliamentary constituency in the in the country has a clear majority of single caste. देखो, हमने देखा कि politics जब होती है, चुनाव होता है, तो उसमें पॉलिटिकल पार्टीज caste कॉम्बिनेशन ध्यान रखती हैं कि caste कॉम्बिनेशन क्या है, उसके बाद कैंडिडेट डिक्लेयर करती हैं, प्रचार करती हैं, caste सेंटिमेंट पर बात करती हैं। लेकिन क्या सिर्फ caste सेंटिमेंट के आधार पर कोई पॉलिटिकल पार्टी चुनाव जीत सकती है? नहीं जीत सकती। क्यों नहीं जीत सकती है? क्योंकि अगर हम लोग देखें तो हमारे देश के किसी भी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूएंसी में, या फिर आप अगर किसी असेंबली सीट की भी बात कर लें, तो वहां पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ एक ही caste के लोग रहते हैं और एक caste के लोग जो है वो किस कोई भी चुनाव जिता सकते हैं, ऐसी बात नहीं होती है। वहां हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में, हर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी, असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में कई सारे caste के लोग रहते हैं। तो एक caste का सपोर्ट लेकर के आप चुनाव नहीं जीत सकते हैं। So every candidate and party needs to win the confidence of more than one caste and community to win election. एक से ज्यादा caste का सपोर्ट लेने की जरूरत है।
आगे यहां पर कहता है कि no party wins all the votes of all the voter of the caste और कम्युनिटी। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, चाहे वो caste के नाम पर भी क्यों ना बनी हो, वो उस caste के, किसी भी caste के सारे लोगों का वोट नहीं ले सकती है। कुछ लोग होंगे जो कि दूसरी पार्टी को जाकर के वोट दे देंगे। जैसे हम बोले कि भाई देखो तुम अगर बी caste के हो ना तो हमको दे दो, हमारा, हमारा पार्टी का नाम क्या है, बी पार्टी। बी पार्टी मतलब का, बी मतलब caste का नाम है। अब क्या ये बी caste के लोग सभी लोग मिलकर के हमको वोट दे देंगे? नहीं देंगे। कुछ लोग होंगे जो कि किसी पार्टी को पसंद करते होंगे, कुछ लोगों को मेरा काम पसंद नहीं आएगा तो हमको नहीं देंगे। तो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर किसी caste की बात करती है या caste के लिए ही बनी है तो भी वहां पर सभी लोग उस caste के उस पॉलिटिकल पार्टी को वोट नहीं देते हैं। समझ गए? अब कहता है आगे कि when people say that a caste is a vote bank of one party, it usually means that a large proportion of people, large proportion of the voter from that caste vote for that party. मतलब यहां पर कई बार हमें सुनने को मिलता है कि ये जो caste है ना, ये इस पार्टी का वोट बैंक है। वोट बैंक कहने का मतलब क्या हुआ? मतलब कि 100 में से 70 लोग, 60 लोग, 80 लोग जो हैं वो उस पार्टी को वोट देते हैं, लेकिन फिर भी 30-40 लोग हैं जो कि दूसरी पार्टी को वोट दे देते हैं। आगे कहता है कि many political parties may put up candidate from the same caste if the caste is believed to dominate the electoral in the particular constituency. Some voters have more than one candidate from their caste while many voter have no candidate from their caste. मतलब अगर सिर्फ caste की बात की जाए तो कई बार कई सारे कॉन्स्टिट्यूएंसी में आपको सेम caste के 4 कैंडिडेट होंगे और कोई caste ऐसा होगा जिसका एक भी कैंडिडेट नहीं होगा। तो वहां पर कुछ लोगों के पास 4 ऑप्शन हैं और कुछ लोगों के पास एक, एक भी ऑप्शन नहीं है। तो क्या वो caste के आधार पर वोट दे सकते हैं? नहीं दे सकते हैं। जैसे मान लो कि यहां पर 4 कैंडिडेट हैं, ए बी सी डी, अब चारों एक ही caste के हैं, सेम caste. जैसे मान लो यूपी में अगर हम लोग बात कर लेते हैं, चारों क्या हैं? यादव हैं, ठीक है, यादव हैं, ठीक है। अब यादव caste के जो लोग हैं उनके सामने 4 लोग हैं, किसको वोट दे भाई? चारों तो यादव caste के हैं, कंफ्यूजन है। अब दूसरे caste के लोग हैं, जैसे यहां पर मान लो कोई कुर्मी है, कोई राजपूत है, कोई ब्राह्मण है, या कोई, अ, अ, कोई दलित है, या फिर कोई और caste का है, वो लोग अगर आएंगे वोट देने तो उनके caste का एक भी नहीं है, एक भी उनके caste का नहीं है, सारे दूसरे caste के हैं, तब वो लोग किसको वोट दे, वो भी कंफ्यूजन में। तो इस प्रकार से बहुत कंफ्यूजन होता है। ऐसा नहीं है कि caste के आधार पर अगर आप कैंडिडेट दे देते हैं तो आपका सारा काम बन जाएगा, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या है, The ruling party and the sitting MP or MLA frequently lose elections in our country that could not have Happened if all the caste and communities were frozen in their political preferences. ये भी सही बात है कि भाई देखो, हर बार चुनाव में देखोगे कि ये नेताजी हार गए, ये विधायक जी हार गए, ये मंत्री जी हार गए। अगर सब लोग हर बार caste के आधार पर वोट देते और एकदम तय करके रखते कि मैं इसी पार्टी को वोट दूंगा, ये मेरा caste वाला पार्टी है, इसी को वोट देंगे, ये अगर लोग तय करके रखते तो एक बार जो चुनाव जीत जाता वो जिंदगी भर चुनाव जीता, कभी नहीं हारता, क्योंकि लोग वहीं जाकर के हमेशा वोट देते। क्या ऐसा होता है? नहीं होता है। लोग हर बार चुनाव किसी नेता को हरवा देते हैं, अगली बार दूसरा नेता आ जाता है। तो दूसरा नेता अगर चुन करके आ रहा है तो लोग अपना प्रेफरेंस चेंज करते हैं। मतलब कि लोग जो हैं वो caste को छोड़ करके दूसरे टॉपिक के ऊपर भी वोट देते हैं। लोगों के लिए दूसरे मुद्दे भी इंपॉर्टेंट हैं, सिर्फ और सिर्फ caste इंपॉर्टेंट नहीं है। समझ गए? आगे कहता है कि clearly while caste matters in electoral politics, so do many other factors. The voters have strong attachment to political party which is often stronger than their attachment to the caste और कम्युनिटी। यहां पर यही चीज कहता है कि इससे हमें क्लियरली पता चलता है कि देखो caste politics में मैटर करता है, लेकिन इतना भी मैटर नहीं करता है कि लोग सिर्फ और सिर्फ caste के नाम पर वोट दे रहे हैं। जी नहीं, लोगों के सामने दूसरे तरीके के अटैचमेंट भी होते हैं। जैसे कोई जाकर के धर्म के नाम पर दे देगा, कोई इलाके के नाम पर दे देगा, कोई राज्य के नाम पर दे देगा, कोई पानी के नाम पर देगा, खाना के नाम पर देगा, किसी को बिजली चाहिए, किसी को सड़क अच्छा चाहिए। तो लोगों के पास अलग-अलग मुद्दे हैं। उसमें से एक उदाहरण यहां पर दिया गया है कि देखो भाई, बहुत सारे लोग होते हैं जो किसी पॉलिटिकल पार्टी से जुड़े हुए होते हैं या पॉलिटिकल पार्टी को पसंद करते हैं, तो वो आदमी का अटैचमेंट अपने caste से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी से, मेरा caste जाए भाड़ में, मेरे caste का नेता जीते चाहे नहीं जीते, मेरा पॉलिटिकल पार्टी जीतना चाहिए, मैं जिस पार्टी को सपोर्ट करता हूं वो जीतना चाहिए, ये लोगों का विचार होता है। समझ गए? इस प्रकार से भी लोगों के मन में विचार होते हैं। ठीक है, आगे कहता है कि people within the same caste और community have different interest depending on their economic condition. Same caste या फिर सेम society के लोग, उनके अलग-अलग प्रेफरेंस होते हैं, अलग-अलग नीड होते हैं। कोई आदमी अगर बिल्कुल गरीब है तो उसके लिए क्या जरूरत है? उसको एक अच्छा घर चाहिए, खाने के लिए भोजन चाहिए, उसको अच्छी अपनी, अ, परिवार की अच्छी स्थिति चाहिए। लेकिन कोई आदमी अमीर है, करोड़पति है, उसको क्या चाहिए? उसको टैक्स में छूट चाहिए, उसको चाहिए कि सरकार कार पर से टैक्स कम कर दे, सरकार गा-, अ, सरकार घड़ियों पर से टैक्स कम कर दे, टीवी पर से टैक्स कम कर दे। तो दोनों लोग अगर सेम caste के हैं ना, तो उनकी जरूरतें अलग-अलग होंगी, उनकी नीड्स अलग-अलग होंगी और दोनों के प्रेफरेंसेस भी अलग-अलग होंगे। ये दोनों सेम लोग को जाकर के सेम टॉपिक पर वोट नहीं देंगे, दोनों अपनी जरूरतों के हिसाब से वोट देंगे। यहां पर यही चीज कहता है कि रिच एंड पुअर और men and women from the same caste often vote very differently. अमीर गरीब, मर्द औरत, सभी लोग अलग-अलग तरीके से अलग-अलग मुद्दे पर वोट देते हैं, सिर्फ और सिर्फ caste को देख करके वोट नहीं देते हैं। People's assessment of the performance of the government and popularity rating of the leader matter and are often decisive in elections.
लोग किस तरीके से नेता को देख रहे हैं, लोग किस तरीके से सरकार को, पार्टी को देख रहे हैं, और साथ में लोगों की जरूरतें क्या हैं, लोग क्या चाहते हैं, इन चीजों के आधार पर भी लोग वोट देते हैं और उससे भी politics चेंज होता है, सिर्फ और सिर्फ caste के आधार पर नहीं। अब यहां पर आगे हमारे सामने टॉपिक है politics इन caste. हमने देखा caste in politics, caste politics के ऊपर क्या असर डालता है यह हमने देख लिया। अब हम देखेंगे क्या politics इन caste, मतलब caste के ऊपर politics क्या असर डालता है, ये अब हम देखते हैं। कहता कि we have so far looked at what caste does to politics, but it does not mean that there is only one way relation between caste and politics. Politics too influences the caste system and caste identities by bringing them into political arena. देखो, जब politics आ गई हमारे देश में, मतलब जब इलेक्शंस वगैरह होने लगे, तो यहां पर यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज आ गया, मतलब कि हर आदमी का सपोर्ट जरूरी है, हर आदमी का वोट जरूरी है। तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर हमारे देश का जो caste सिस्टम था उसमें भी चेंजेस होने लगे, उसमें भी कई प्रकार के फर्क आने लगे, ठीक है। Thus it is not politics that get caste ridden, it, it is the caste that gets politicized. वही बात है, मतलब कि caste में भी बहुत सारे चेंजेस हुए politics की वजह से। क्या चेंजेस, कैसे चेंजेस देखते हैं। कहता है कि each caste group tries to become bigger by incorporating within its neighbouring caste और sub caste which were earlier excluded from it. अब यहां पर क्या हुआ कि जैसे जैसे यहां पर हमारे देश में politics होने लगी caste के आधार पर, तो हर caste के लोग जो कि caste के आधार पर वोट डालना चाहते हैं वो अपना संख्या बढ़ाना चाहते हैं। तो वो कैसे बढ़ाएंगे? वो अपने आसपास के caste को एक साथ जोड़ते हैं। जैसे अगर आप लोग देखें, जैसे उदाहरण के लिए दलित, दलित अगर हम ग्रुप की बात करें तो उसमें कई सारे caste आते हैं, अलग-अलग caste आते हैं, लेकिन उन सबको एक साथ जोड़ा गया, एक साथ लाया गया, एक ग्रुप बनाया गया, ताकि सभी लोग एक साथ मिलकर अपनी डिमांड को रख सके। इसी प्रकार से अगर हम लोग देखें, इसी प्रकार से कई सारे caste ग्रुप एक साथ मिलकर काम करते हैं। जैसे फॉरवर्ड ग्रुप, जे मतलब कि जितने अपर caste ग्रुप हैं उनका ग्रुप बन गया, वो सब एक साथ मिलकर एक साथ जाते हैं और एक साथ वोट डालते हैं। ये मतलब ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट ट्रू है, मतलब इस प्रकार से चीजें हो रही हैं, ठीक। यही बात है कि सब caste जो अलग-अलग caste थे, जो अलग-अलग थे, वो सब मिलकर एक साथ आ गए, एक साथ ग्रुप बनाने लगे, ठीक है। इसके बाद आगे कहता है various caste group are required to enter into coalition with other caste और communities and thus enter into dialogue and negotiation. कई सारे caste ग्रुप क्या करते हैं, एक प्रकार से कोएलिशन बनाते हैं। जैसे कि आपने कई बार सुना होगा M Y coalition, M Y Muslim Yadav, या फिर, अ, पीडीए पिछड़ा दलित, अ, अलायंस, इस प्रकार से कई सारे कॉम्बिनेशन बनाए जाते हैं जहां पर कई सारे अलग-अलग कास्ट एक साथ आते हैं, एक साथ काम करते हैं, एक पार्टी को सपोर्ट करते हैं, एक पार्टी में शामिल होते हैं। बहुत सारी चीजें होती हैं politics में, समझ गए। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे कहता है new kinds of caste group have come in the political arena like backward, forward caste group. ये चीजें आज के 100 साल पहले कोई नहीं बात करता था, लेकिन आज हमारे देश में politics हो रही है, अपनी संख्या बढ़ाना है, अपना ग्रुप बड़ा करना है, तो फॉरवर्ड ग्रुप बन गए अपर कास्ट के, ठीक है। फिर उसके बाद जो ओबीसीज हैं उनका ग्रुप बन गया, उसी प्रकार से दलितों का ग्रुप बन गया, शेड्यूल्ड ट्राइब्स का ग्रुप बन गया। मतलब ये सारी चीजें हो रही हैं, क्यों हो रही हैं? ताकि एक प्रकार से अपने पावर को, अपने इंपॉर्टेंस को बढ़ाया जा सके, समझ गए। तो आगे कहता है कि thus caste plays a different kind of role in politics. In some situation expression of caste differences in politics give many disadvantaged communities the space to demand their share of power. तो भाई यहां पर देखो, अब बात है कि कास्ट का politics में जब, अ, इंप्लीमेंटेशन होता है, उसकी बात होती है, तो क्या असर होता है। पहला तो पॉजिटिव असर होता है, दूसरा निगेटिव असर होता है। पॉजिटिव में क्या हो गया? पॉजिटिव में यही हो गया कि जो हमारे देश में डिसएडवांटेज कम्युनिटीज हैं उनको एक प्रकार से मौका मिल जाता है कि वो अपनी बात को सामने रख सकें और साथ में अपने शेयर ऑफ पावर की वो डिमांड कर सके। तो यहां पर यही चीज है कि भाई इस चीज की वजह से, कास्ट politics की वजह से जो दलित हैं या फिर ओबीसीज हैं वो एक प्रकार से सरकार में शामिल हो पाए हैं, अपना पॉलिटिकल पावर वो लेने पाए हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो कहता है कि several political and non political organisation have been demanding and agitating for an end to discrimination against particular caste for more dignity and more access to land, resources and opportunities, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर कास्ट का निगेटिव क्या है भाई? निगेटिव ये है कि exclusive attention to caste can produce negative result as well as in the case of religion. Politics based on caste identities alone is not very healthy in a democracy. वही बात है कि जिस प्रकार से हमने कम्युनिज्म में देखा था कि सिर्फ और सिर्फ अगर सॉरी हम अगर धर्म की बात करते हैं तो वहां पर लोगों में कंफ्लिक्ट हो सकता है। उसी प्रकार से अगर हम लोग सिर्फ और सिर्फ कास्ट की बात करें और कास्ट को एज अ सोशल ग्रुप हम लोग लेके चलें कि सिर्फ और सिर्फ कास्ट होगा और कुछ नहीं होगा, तब वहां पर अलग-अलग कास्ट के बीच में कंफ्लिक्ट हो सकते हैं, फाइट हो सकते हैं, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। तो ये चीजें भी एक प्रकार से बहुत इंपॉर्टेंट मैटर करती हैं कि सिर्फ और सिर्फ कास्ट पर बात नहीं होनी चाहिए, और भी चीजों पर बात होनी चाहिए। आगे कहता है कि it can divert attention from other pressing issues like poverty, development and corruption. अगर हम सिर्फ कास्ट के ऊपर बात करेंगे तो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि लोगों की जरूरतों को पूरा करती हैं, लोगों की सिचुएशन को बेहतर बना सकती हैं, जैसे कि पॉवर्टी हो गया, डेवलपमेंट हो गया, करप्शन हो गया, इसके ऊपर से लोगों का ध्यान हट जाता है।
In some cases caste division leads to tension, conflict and even violence. कई बार अगर caste division बहुत बढ़ जाए तो टेंशन होते हैं, लोगों के बीच में तनाव होता है, झगड़े होते हैं, वायलेंस होते हैं। जिस प्रकार से कम्युनल राइट्स होते हैं उस प्रकार से caste राइट भी हो सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़े तो आगे क्या है, आगे कुछ नहीं है, हमारा चैप्टर यहां पर समाप्त होता है। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।